अस्सलाम वालेकुम, आपके अपने चैनल Kahani Inn में आप सबको खुश आमदीद। लिसनर्स, आज मैं एक complete novel के साथ हाजिर खिदमत हूँ, जिसका नाम है Aks Aainay Main Tera Hi Raha। इसकी राइटर हैं लारेब मोमिन। चलिए चलते हैं नॉवेल की जानिब। सुमन, सुमी, सुमाना यार, पार्टनर कहाँ गुम हो? वो मुसलसल आवाजें देता हुआ घर में दाखिल हुआ था। उस वक्त जबकि वो अम्मी के साथ किचन में मसरूफ थी। सुमन, यार सुमी, वो पुकारता हुआ किचन तक आ गया था, मगर वो अनसुना किए बैठी आटा गूंदने में लगी रही। अपने कमरे में भी नहीं है। सुमी कहाँ है चची जान? वो किचन की दहलीज पर खड़ा अम्मी से पूछने लगा तो उन्होंने मुस्कुराते हुए आंख से एक जानिब इशारा कर दिया। हैं? वो दो चार कदम बढ़ाकर अंदर आया, फिर गर्दन मोड़कर उस तरफ देखा जहां अम्मी ने इशारा किया था। वो बड़ी शदमत से आटा गूंदने में लगी हुई थी, जिसे देखकर पहले तो हैरत से उसका मुंह खुला, फिर जो हंसना शुरू किया तो हंसता ही चला गया। तब वो सर उठाकर पूछने लगी, क्या हुआ बॉस? चची जान आटे में पानी डालकर गूंदते हैं या पानी में आटा? वो उसका सवाल नजरअंदाज करके शरारत आमेज संजीदगी से अम्मी से पूछ रहा था। मैं तुम्हें मार दूंगी बॉस, वो जलकर चिल्लाई। चलो चलो उठो, ये लड़कियों वाले काम तुम्हारे बस की बात नहीं है, वो कहता हुआ झुका और बाजू थाम कर उसे खड़ा कर दिया। क्या मतलब है तुम्हारा? क्या मैं लड़की नहीं हूँ? वो भिन्नाई थी। पार्टनर समझा करो, बच्ची हो अभी, उसने मुस्कुराकर जैसे चमकारा, फिर उसे खींच कर सिंक तक ले गया, ये कहता हुआ कि चलो हाथ धो लो जल्दी से। अम्मी तो नहीं समझती है ना मुझे बच्ची, उसका मुंह बन गया था। मैं समझा दूंगा पार्टनर, चलो जल्दी से हाथ धोकर मेरे साथ आओ। कहाँ बॉस? वो पूछकर आटे में सने हाथ धोने लगी थी। चलोगी तो खुद जान लोगी, वो कहकर मुड़ा और चूल्हे पर रखी देगची का ढकना हटाकर अंदर झांका। क्या पकाया है चची जान? वो अंदाजा न कर सका तो अम्मी से पूछने लगा। दही कड़ी। अम्मी बोली तो उसने बुरा सा मुंह बनाया, जिसे देखकर ही अम्मी मजीद कहने लगी, रबी की फरमाइश थी ये, तुम्हारे लिए कोफ्ते बना दूंगी अभी। ना, आज तो मेरा डिनर बाहर है और मैं समन को ले जाऊंगा। ले जाऊं ना? वो कहकर पूछने लगा। मना कर दूं तो मानोगे कब तुम? अम्मी बोली तो वो राइट कहकर हंस दिया। फिर मुड़कर उससे कहने लगा, पार्टनर अभी तक यहीं खड़ी हो, जाओ जल्दी से कपड़े बदल कर आओ। तुम्हारा डिनर है, मैं क्यों जाऊं बॉस? वो बोली, है तो मेरा ही, मगर कोई मुझे दे नहीं रहा, बल्कि मैं खुद अपने आप को और तुम्हें दे रहा हूं। आया कुछ अकल शरीफ में?
किस खुशी में? पैसे बहुत हो गए हैं इसलिए, वो उसे घूर कर कहने लगा। यार, क्या मैं किसी वजह के बगैर तुम्हें डिनर भी नहीं खिला सकता? बताओ। खिला सकते हो बॉस, मैं अभी आती हूँ चेंज करके। वो कहती हुई तकरीबन भाग कर किचन से निकली थी, तब अम्मी उससे कहने लगी, सजील बेटा, तुम आदतें खराब कर रहे हो इसकी। बड़ी हो गई है वो, अगले घर भी जाना है उसने, और अभी तक ढंग से चाय भी नहीं बना सकती है, और उस पर मजीद तुम और रबी उसे। वो कमॉन यार चची जान, वो बात काट कर उनके शाने पर हाथ रखता हुआ कहने लगा, अभी उम्र ही क्या है उसकी, इतनी सी तो है, और सिर्फ मैट्रिक में ही तो दाखिल हुई है अभी, और आप अभी से उसे चूल्हे में झोंक रही हैं। अरे मैं किस लिए हूँ, आप बस देखती जाइए, ऐसा बर और ऐसा घर ढूंढूंगा अपनी पार्टनर के लिए कि बैठी राज करेगी राज। क्या समझी आप? वो कहकर धीरे से हंसा तो अम्मी उसके बालों में हाथ फेर कर मुस्कुरा दी। फिर कहने लगी, जाओ अब और जल्दी वापस आ जाना। ओके, वो कहता हुआ किचन से निकला और सीधा समाना के कमरे की तरफ आया तो देखा वो बड़ी सी चादर ओढ़े निकल रही थी। ये क्यों लपेट ली तुमने? चची भी बस एकदम बोबो बनाने पर तुल गई हैं। चलो जाओ रख कर आओ चादर, वो होंठ से कोड़ कर कह रहा था। रहने दो बॉस, वैसे भी हमारे स्कूल में नवी जमात से बुर्का ओढ़ कर जाना लाजमी है, वो तो मैं ओढ़ती ही हूँ, अब तुम्हारे साथ जा रही हूँ तो बुर्का न सही, चादर ही सही। वो बोली तो वो कुछ कहने के बजाय बगौर उसे देखे गया। ऐसे क्या देख रहे हो? उसने देर तक नजरें न हटाई तो वो टोक गई। हम्म यार सोच रहा हूँ कि वाकई बड़ी हो गई हो। कल तक तो मैं तुम्हें गोद में लिए दौड़ा करता था, कितनी तेजी से वक्त गुजरा ना समन। वो कहकर मुस्कुराया, फिर उसे अपने पीछे आने का इशारा करके कदम बढ़ाए तो वो भी चल पड़ी। किसकी बाइक है? और जब उसने घर के बाहर खड़ी बाइक के पास रुक कर जेब से चाबियां निकाली तो वो ठिठक कर पूछने लगी थी। दोस्त से मांगी है कुछ वक्त के लिए, वो कहकर बाइक स्टार्ट करने लगा था। मगर क्यों? वो हैरान हुई कि आज से पहले वो जब भी उसे कहीं ले जाता था तो बस या टैक्सी से ले जाता था और अक्सर तो पैदल ही चला चला कर उसे थका मारता था, मगर आज वो दोस्त की बाइक लेकर आया था। यार अच्छा नहीं लगता कि तुम्हें बसों में धक्के खिलाता हुआ ले जाऊं, चलो बैठो अब। वो बाइक स्टार्ट करके अगली सीट पर बैठ चुका था। मैं नहीं बैठूंगी, वो नफी में सर हिला गई थी। क्यों? वो चौंका। मांगी की सवारी का लुत्फ लेने से ज्यादा अच्छा है कि मैं बस में धक्के खा लूं बॉस, वो कहने लगी।
पता है क्योंकि बस में सवार होगी तो मुझे कमतरी का एहसास ना होगा। अपने ही जैसे बेशुमार लोगों को देखकर मैं मुतमईन रहूँगी। मगर इस बाइक पर बैठूँगी तो ये सोचने लगूँगी कि काश ये बाइक मेरी होती। और मैं नहीं चाहती कि ऐसा हो बॉस। जितनी चादर है उतने ही पाँव फैलाना मुझे पसंद है। वो चुप हुई तो वो कुछ कह ही ना सका। इतनी सी लड़की इतनी बड़ी बात कह गई थी। तुम यहीं रुको, मैं अभी वापस आता हूँ। ये कहकर बाइक फराटे से भगाता चला गया तो वो पलट कर घर में दाखिल हो गई थी। चलें पार्टनर। छह सात मिनट बाद ही वो फिर से उसके सामने खड़ा था। बॉस खफा हो, वो पूछने लगी। नहीं पार्टनर, वो नफी में सर हिलाकर मुस्कुरा दिया। फिर कहाँ चले गए थे? बाइक वापस करने, वो कहने लगा। इनफैक्ट लाया तो तुम्हारे ख्याल से जब तुम ही राज़ी नहीं थी तो वापस कराया। वैसे एक बात है समी, तुम्हारी बातें मुझे अच्छी लगी। मैं हमेशा याद रखूँगा और अमल भी करूँगा। बस वही दूँगा तुम्हें जो मेरा होगा, सिर्फ़ मेरा मांगे का नहीं। खैर चलें आप। बात खत्म करके वो चल पड़ा तो वो भी साथ हो गई। वो दो या ढाई साल का रहा होगा जब उसके वालदैन में अलहदगी हुई थी। अम्मी उसे अब्बू के पास छोड़कर चली गई थी और अब्बू ने दूसरी शादी कर ली थी। अब्बू की दूसरी बीवी उसके लिए सौतेली माँ ही साबित हुई थी। फिर अब्बू भी उसकी जानिब से गाफिल होते चले गए थे। यूँ वो नन्ही सी उम्र में ही माँ और बाप के रवैयों से घबरा कर, डर कर कभी बड़ी चची तो कभी छोटी चची के रिहायशी पोर्शंस का रुख करने लगा था। छोटी चची और चचा ने तो कोई खास तवज्जो न दी उस पर, मगर बड़ी चची और चचा ने उसे अपने दामन में समेट लिया था और उनका बेटा रबी, जो उसी का हम उम्र था, उसने भी बड़ी फराख दिली से उसे कबूल कर लिया था। यूँ वक्त गुजरने के साथ वो अपने पोर्शन के बजाय ज़्यादातर चचा चची के पोर्शन में रहने लगा था। बाप को उसकी कोई परवाह नहीं थी और माँ तो थी ही सुतेली। वो सारा दिन चचा चची और रबी के साथ गुजार देता था, मगर कोई उसे पूछने तक नहीं आता था कि आया वो चची के पास ही है या कहीं और चला गया। उसके तई वालदैन खुसूसन बाप की बेहिसी देखते हुए एक दिन चची चचा से बोली थी, रबी के अब्बू, आप भैया से बात कर लें, हम सजील को अपने पास ही रख लेंगे। ज़रूरत क्या है बात करने की? उन्हें परवाह ही कब है अपनी औलाद की? चचा बोले थे, सारा दिन वो यहीं रहता है और अब तो रात में हमारे पास ही सोने लगा है। कभी भैया ने पूछा उसके बारे में कुछ? उन्हें उसकी फ़िक्र ही नहीं है। रहने दो सज्जों को हमारे ही पास। रबी जैसा ही है वो हमारे लिए। फिर भी आप बात कर लें भैया से, बात को ये ना कहें कि हमने उनका बेटा अपना लिया। चची बोली तो उन्होंने बड़े भाई से बात कर ली, जिसके जवाब में वो बोले कि वो रहता ही कब है हमारे पास, तुम ही रखो उसे अपने साथ। उनकी बात पर कहने को तो चचा बहुत कुछ कह सकते थे, मगर बड़े भाई से उलझना उन्होंने मुनासिब नहीं समझा। इस तरह सजील चचा चाची के पास ही रह पड़ा और जब स्कूल जाने की उम्र को पहुंचा तो उन्होंने रबी के साथ उसे भी स्कूल में दाखिल कर दिया और फिर उसने पलट कर अपने पोर्शन की तरफ देखना ही छोड़ दिया कि चचा चाची और रबी की मोहब्बतें और तवज्जो पाकर ही उसने खुद को मुतमईन कर लिया था। और जब वो छह साल का हुआ तो चची की गोद में समाना आ गई। नन्ही सी गुड़िया पाकर वो और रबी तो फूले न समाते थे। स्कूल से लौटकर दोनों ही सारा वक्त समाना के आगे पीछे फिरा करते थे। रबी तो खैर होमवर्क करने बैठ भी जाता था, मगर वो किसी तौर आमादा ना होता था। चची कह कह कर हार जाती, मगर वो अनसुना किए समाना में मगन रहता। मैं बाद में होमवर्क कर लूंगा चची जान, पहले समाना से खेलूंगा। उसका हर बार यही ख्वाब होता था। होमवर्क के बाद खेलना। चलो जाओ बैग लेकर आओ अपना। चची जबरदस्ती उसे होमवर्क करने बिठाती थी और तब वो बुरे बुरे मुंह बनाता हुआ अपना स्कूल बैग खोलता था। उसने उससे खुद को भाई कहलवाने के बजाय बॉस कहलवाना शुरू कर दिया। इब्तिदा में तो समाना का नन्हा जहन बॉस और भाई के चक्कर में बहुत उलझा, मगर फिर वो आदी होती चली गई। रबी को तो वो भाई कहती थी, मगर सिजील उसका बॉस था और वो खुद उसकी पार्टनर। और जिस रोज उसे बॉस का मतलब मालूम हुआ, उस रोज तो वो खुद ही लड़ी थी उससे। तुमने मुझे नौकर समझा? क्या मैं तुम्हारी नौकर हूँ जो तुम्हें बॉस कहूँ? अब मैं तुम्हें बॉस वॉस नहीं कहूंगी, समझे? ना कहकर दिखाओ, मुंह नहीं तोड़ दूंगा तुम्हारा। और मैं तुम्हें छोड़ूंगी ना जैसे। बस लड़े जाओ फजूल में ही। अम्मी ने दोनों को डांटा था। आप समझाएं इसे चची जान, वो कहता। रबी को भाई कहकर इसका जी नहीं भरता जो मुझे भी कहे। मैं तुम्हारा बॉस हूँ और तुम मेरी पार्टनर, समझ गई? मेरी जूती होती है तुम्हारी पार्टनर, मैं तुम्हें बॉस कहूंगी ही नहीं। हाँ तो फिर भाई कहो ना, मैं भी फिर तुम्हें भिखारन कहूंगा। क्या क्या भिखारन? तुम खुद फकीर, बल्कि चमार भी। वो खूब ही चली थी। तो समन फकीर और चमार को ही बॉस भी कहते हैं। रबी ने बड़े आराम से नए मायने ईजाद किए थे। मैं इतनी बेवकूफ नहीं हूँ भाई जो तुम्हारी बात पर यकीन कर लूं, वो बोली थी। वक्ती तौर पर उसने बहसें तो बहुत की, मगर उसकी जबान से बॉस नहीं उतरा। वक्त गुजरता रहा, उम्र बढ़ती रही और वो उसका बॉस ही रहा। और बॉस का बस चलता तो वो उसे बिल्कुल ही अपने रंग में रंग लेता। लड़कों वाले अंदाज में ही वो उससे बातें करता था और जवाबन वो भी उसके अंदाज अपना लेती थी। मगर चची ने बर वक्त टोक टोक कर दोनों को अपनी अपनी हद में ही रखा था।
यूं नहीं बेटा, वो लड़की है, जबान मत बिगाड़ो उसकी, आदतें ना खराब करो उसकी। चची अक्सर सजील को समझाती थी, मगर उस पर खाक असर ना होता था। वो उसे बाकायदगी से प्लेग्राउंड ले जाया करता था, कभी क्रिकेट तो कभी फुटबॉल खेलने, कभी कंचेबाजी तो कभी पतंगबाजी, और उन सब में रबी भी शामिल होता था और तीनों खूब ही अबे तबे किए जाते थे, जिसे सुनकर चची आजिज़ आ जाती तो चचा से कहती थी, आप मना करें लड़कों को, बिगाड़ रहे हैं बच्ची को। बच्चे हैं अभी, जरा शऊर आएगा तो खुद ही अपनी हुदूद जान लेंगे। चचा जवाब में यही कहते थे और कुछ गलत भी नहीं कहते थे कि वक्त के साथ साथ वो तीनों ही बचपन की हुदूद छोड़ते छोड़ते अपने अपने तशख़्ख़ुस को पहचानते हुए उसी के दायरे में सिमटने लगे थे। लेकिन फिर भी कभी कभार रबी या सजील उसे अपने साथ घर से बाहर ले ही जाते थे। रबी तो कम मगर सजील ज्यादातर शोर मचाए रहता था कि समी मेरे साथ चलो आइसक्रीम खाने, पार्टनर चलो ना चाट खा कर आते हैं, समन चलो सी साइड पर जाएंगे। ये और ऐसी बहुत सी नन्ही मुन्नी ख्वाहिशात की तकमील के लिए वो समाना के बगैर घर से निकलता ही नहीं था। यार रबी, अगर मैट्रिक में मैंने इतना पढ़ा होता तो टॉपर्स के सारे अगले पिछले रिकॉर्ड बराबर कर देता। वो बरामदे में बैठी पढ़ रही थी जब वो शरारत से रबी से कहने लगा था कि वो कुछ बोले मगर वो अनसुना किए रट्टा लगाने में ही लगी रही। भाई हम ज़हीन लोग हैं, हमें पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ी कभी। जवाबन रबी भी शरीर हुआ था। और एक ये बेचारी है, पिछले चार घंटों से एक ही जवाब रट रही है। दोनों एक दूसरे के हाथ पर हाथ मार के हंसे तो वो रुहांसी होकर अम्मी को आवाजें देने लगी, अम्मी अम्मी हटाएं इन दोनों बंदरों को यहाँ से, मुझे पढ़ने नहीं दे रहे। रबी, सजील, अंदर से अम्मी के बजाय अब्बू की पुकार उभरी थी। बाप रे, दोनों ही बौखला कर उठे और सरपट अंदर की तरफ भागे। क्या हो रहा है? हाँ, तुम लोगों को कोई काम नहीं होता तो मेरी बच्ची के पीछे पड़ जाते हो। अब्बू डांट रहे थे। चलो जाओ अपने कमरे में और खबरदार जो मगरिब से पहले बाहर निकले तो जाओ जाकर स्टडी करो। तुम दोनों के इम्तिहान नहीं हुए गालिबन। क्यों चचा जान, आप भी किसकी बातों में आकर डांट रहे हैं हमें? वो मासूम सी शक्ल बनाकर कहने लगा, हमने क्या कहा, हम तो अपनी बात कर रहे थे, उससे तो कुछ ना कहा था। और दोनों पक्के झूठे हैं अब्बू जी। वो किताबें उठाकर अंदर आ गई थी, अपनी जहानत बघा रहे थे दोनों मेरे पास बैठकर। जरा पूछिए ना मैट्रिक में कौन से तीर मारे थे दोनों ने।
ए, ज्यादा बोल मत, 87% रिजल्ट था हमारा, क्यों था ना रबी? और वो इतरा कर रबी से तस्दीक करवाने लगा। Yes of course, of course, उसने चिढ़ कर दोहराया। जानती हूँ मैं कैसे आया था 87% रिजल्ट। रात में छुप छुप कर दोनों तावीज बनाया करते थे, क्या मैं जानती नहीं? सब चीटिंग का कमाल है, वरना तुम दोनों तो 47% के लायक भी नहीं हो। वो चिढ़ाती हुई अपने कमरे में भाग गई थी। इतना सफेद झूठ! दोनों बुरी तरह जलबला उठे थे। सजील तो बाकायदा आस्तीन चढ़ाकर उसके पीछे लपका था, मगर चचा ने बाजू पकड़ लिया था। ऐसा कुछ गलत भी नहीं कहा सिमी ने, जो इतना ताव खा रहे हो। वो ज़ेरे लब मुस्कुराए थे। अब्बू जी, आप भी बस उसी की साइड लिया करें। हमारी हक हलाल और मेहनत की पढ़ाई पर चीटिंग का बट्टा लगा गई वो, और आप हंस रहे हैं। रबी खूब ही तपा। बरखुरदार, तुम दोनों कितना पढ़ते हो हम बखूबी जानते हैं। क्या मतलब है चाचा जान? निरे चीटर ही नहीं है, हम पढ़ते भी हैं। बहरहाल चीटर तो हो ना, और खबरदार जो फिर तुम दोनों ने उसे डिस्टर्ब किया तो। परसों से उसका इम्तिहान है। चाचा जान तंबीह करके चले गए तो दोनों अपने मुश्तरका कमरे में आ गए। वैसे यार रबी गलत कर रहे थे हम, वो बेड पर औंध कर कहने लगा। हमारे एग्जाम्स होते हैं तो वो कितना ख्याल रखती है हमारा, और हम उसे तंग किए रहते हैं। यार उसे नहीं तो फिर किसे तंग करेंगे, एक ही तो बहन है हमारी, रबी कहने लगा। और ज्यादा से ज्यादा कितने साल रहेगी हमारे साथ? बस पांच या छह साल, फिर तो उसने चले ही जाना है। चले जाना है? कहाँ? वो समझा नहीं। ससुराल और कहाँ डफर? ससुराल क्यों? वो क्यों जाएगी? उसके दिल को जैसे कुछ हुआ था। क्यों नहीं जाएगी? अनोखी नहीं है वो, हर लड़की जाती है ससुराल शादी के बाद, रबी कह रहा था और वो गुमसुम सा होकर सुन रहा था। सुन क्या रहा था, बल्कि हवन नक्शा होकर रबी की सूरत तक रहा था। जब ही उसने कतरे ठिठक कर उसे टोका था। ए, तुझे क्या हुआ? हाँ, न, नहीं, कुछ नहीं। वो सर झटक कर उठा और एकदम ही कमरे से निकलता चला गया। एक आम सी बात कही थी रबी ने, चची भी अक्सर कहती रहती थी, मगर आज से पहले वो यूं बेचैन ना हुआ था और ना ही दिल में समाना से दूर होने का एहसास जगा था। मगर आज जब ऐसा हुआ तो फिर वो एक पल भी रबी के सामने ठहर ना सका। अजीब से एहसासात और बेचैनी ने उसका अहाता कर लिया था और अपनी इस कैफियत को पहले तो वो कोई नाम ना दे सका, मगर कई दिनों की उलझन और गौर खौज के बाद दिमाग ने दिल की इस कैफियत को जो नाम दिया तो फिर वो समाना से कतराने लगा, उसे मुखातिब करने से गुरेज करने लगा। वो तो इम्तिहानों की मसरूफियत के सबब महसूस न कर सकी, मगर अम्मी महसूस कर गईं। जब ही तो उस रोज उससे पूछने लगी थी, सज्जू, क्या बात है बेटा, कुछ उलझे उलझे से लग रहे हो मुझे कई दिनों से? नहीं तो चची जान, उनके इस्तफसार पर वो बुरी तरह सटपटाया था। कोई बात तो है बेटा, अम्मी जोर देकर कहने लगी। समाना से झगड़ा हुआ है? कोई ऐसी बात कह दी है उसने जो तुम्हें बुरी लगी है? वो पूछ रही थी और वो नफी में सर हिला रहा था। तो फिर क्या बात है, बताओ मुझे, इतने खामोश तो तुम कभी नहीं रहे बेटा, खुसूसन समाना के इम्तिहान के दिनों में। कैसा रोध होकर मेरी बच्ची पेपर्स देने जाया करती थी तुम्हारी और रबी की शरारतों की वजह से, मगर मैं आजकल देख रही हूँ वो बड़े इत्मीनान से पढ़ाई में गर्क है, ना तुम छेड़ते हो ना रबी डिस्टर्ब करता है। बताओ मुझे क्या बात हुई है? अम्मी सब जान ही लेना चाहती थी। कोई बात नहीं है अम्मी, बस ये पटरी से उतर गया है, बल्कि पटरी बदल गई है इसकी। रबी उसके पास बैठता हुआ बहुत शरारत से कह रहा था। क्या मतलब है तुम्हारा? वो मजीद बौखलाया। वो ही जो तुम समझे हो प्यारे। रबी बेसाख्ता हंसा जबकि अम्मी हैरान हुई। ये क्या पहेलियां बुझा रहे हो तुम? बता दे क्या पहेली है, वरना मैं ही बता दूंगा अम्मी को। नहीं, उसने एकदम ही लेट कर अम्मी की गोद में मुंह छुपा लिया था। अम्मी पूछे इससे कि वो जो समी इसकी खेल कूद में पार्टनर हुआ करती थी, अब किस चीज की पार्टनर हो गई है? पूछे ना। इस बौखलाहट का रबी खूब ही लुत्फ ले रहा था। हैं? क्या मतलब? पहले तो अम्मी चौंकी, फिर एकदम ही मुस्कुरा पड़ी। सज्जू बेटा, सजील, बड़ी मोहब्बत से उसे पुकारा था। चची जान, मैं नहीं जानता ये कैसे हुआ। वो उनकी गोद में मुंह घुसाए ही कहने लगा था। चंद दिनों कबल तक वो मेरे लिए एक नन्ही सी बच्ची थी, गुड़िया जैसी मेरी कजन, मेरी दोस्त, मगर फिर ये कैसे हो गया मैं नहीं जानता। उसके तई मेरे एहसासात बदल गए। मोहब्बत तो मुझे सदा से थी उससे, मगर अब अंदाज बदल गया है। इतनी सरत से ये सब हुआ कि मैं खुद भी हैरान रह गया। और तो यूं मुंह छुपाए क्यों कह रहे हो बेटा? उठो, सीधे बैठो। अम्मी ने मुस्कुराकर उसकी बात काटी थी। आप पता नहीं क्या सोचेंगी मेरे बारे में। वो बैठता हुआ धीरे से बोला तो वो बेसाख्ता हंसी, फिर उसे खुद से लगा लिया। मैंने क्या सोचना है भाई, वो कह रही थी। तुम्हारे चचा ने तो उसी वक्त कह दिया था कि वो समाना तुम्हें सौंपेंगे, जबकि वो पैदा हुई थी। फिर मुझे आपने पहले क्यों नहीं बताया? वो हैरान हुआ। तुम्हारी शादी का वक्त आता तो जरूर बताती बेटा, बल्कि पूछकर तुम्हारी राय लेती।
और अगर मैं ना कह देता तब? तब कोई बात ही ना होती बेटा, हम तुम्हारी खुशी में खुश रहते। ये तो बस हमारी एक ख्वाहिश थी, पूरी होगी, हमने यकीन नहीं रखा था, मगर अब जबकि तुम्हारा रुझान देखा है इस तरफ तो खुशी हुई है बेटा, बहुत खुशी। उन्होंने कहते हुए उसकी पेशानी चूमी थी। तो अम्मी इस इडियट लड़की के कान में भी तो डालें ये बात। रबी बोला, नहीं चची जान, फिलहाल कुछ मत कहिए उससे। वो मना करने लगा। क्यों क्यों? रबी पूछने लगा। फिर ख्वामखा शर्माएगी यार, फिर मैं तंग किसे करूंगा बताओ। वो आंख मार के हंसा। अच्छा है, मेरी बहन इसीलिए है कि तू तंग करेगा। हाँ? रबी ने मसनूई खफकी से घूरते हुए एकदम ही उसे गले लगाया था। सज्जू यार, बहुत खुश हूं मैं, ईमान से तुमसे अच्छा बर नहीं ढूंढ सकता था मैं अपनी बहन के लिए। तुम ढूंढ कर तो बताते। वो बहुत शोखी से हंसा था। अच्छा जी, तो अभी से शुरू हो गया। खैर बोल ले बच्चे, याद करेगा कि क्या साला मिला है। जवाबन रबी ने हंसते हुए एक साथ कई घूंसे जड़ दिए थे उसकी पीठ पर। समाना के तई उसकी सोचें बदली थीं, एहसासात बदले थे, शायद इसलिए वो अब काफी मोहतात सा हो गया था। अब वो पहले जैसी बात नहीं रही थी, ना वो हर वक्त की धमा चौकड़ी, ना वो उधमबाजी और हाथापाई, और ना ही तू तू मैं मैं जो पहले जरा जरा सी बातों को लेकर उससे करता था, और ना ही अब वो आए दिन के सैर सपाटे बाकी रह गए थे। एक साथ बहुत सारी तब्दीलियां आ गई थीं उसके रवैये में, जिन्हें महसूस करके जहां रबी समेत अम्मी और अब्बू मुतमईन हुए थे, वहीं वो बेचैन हो उठी थी। बॉस, तुम दिन ब दिन निरे निकम्मे, नालायक, नाकारा, नामाकूल और जितने थे ना वाले लफ्ज हैं सब होते जा रहे हो। उस दिन वो बेहद तप कर उससे कह रही थी। क्या मतलब? वो मुस्कुरा कर पूछने लगा। बताओ कितने दिन बीत गए मेरे एग्जाम्स खत्म हुए और तुमने कभी मुझे आइसक्रीम खिलाने की ऑफर की? चाट खिलाने ले गए? बताओ ना, मैं बोर हो रही हूँ बॉस, और तुम इसी तरह नाकारा रहे तो फिर तो मैं यकीनन बोर होकर मर जाऊंगी। धुत, ऐसा नहीं कहते समन, उसने फौरन टोका था। तो फिर मुझे आइसक्रीम खिलाने ले चलो, मैं ला देता हूँ, खा लेना। नहीं, मैं भी साथ चलूंगी। नहीं, तुम यहीं बैठो, मैं लेकर आता हूँ, वो कहता हुआ जाने के लिए उठ गया था। मैं चलूंगी बॉस, वो पीछे लपकी थी। यार समझती क्यों नहीं हो, अब अच्छा नहीं लगता तुम्हें यूं साथ लेकर फिरना, वो रुक कर बोला। ए, अब क्या हो गया है? वो हैरान हुई। कुछ नहीं, जाओ तुम किचन में हाथ बटाओ चची का। लड़कियों वाले काम करूं? बिल्कुल, वो बेसाख्तगी से मुस्कुराया था। क्यों, पहले तो खुद ही मना करते थे।
पहले बच्ची जो समझता था तुम्हें, तो क्या अब नहीं हूं मैं? चंद दिनों में बड़ी हो गई हूँ क्या? उसका मुंह बन गया। हाँ समन, वो फिर मुस्कुराया था। बस अम्मी ही बन गए हो मेरी। वो बड़बड़ाती हुई पलट गई थी। और कोई जरूरत नहीं है आइसक्रीम लाने की, लाओगे भी तो मैं नहीं खाऊंगी और बात भी नहीं करूंगी तुमसे। तुम बहुत बदल गए हो बॉस। बड़बड़ाती हुई पैर पटकती हुई वो किचन का रुख कर चुकी थी। समन, समन यार बात तो सुनो। वो मुस्कुराता हुआ पीछे था। अब जाओ ना, दिमाग मत चाटो, करने दो मुझे लड़कियों वाले काम। किचन में पहुंचकर वो बर्तनों की उठापटक करने लगी थी। क्या हुआ? अम्मी मुस्कुराहट छुपाकर पूछने लगी। वही जो आप चाहती थी। अब बॉस भी कहने लगा है कि बड़ी हो गई हूं मैं, अब वो मुझसे लड़ेगा नहीं, कहीं बाहर नहीं ले जाएगा, और वो भाई भी बस ऐसा ही है। तुम क्या चाहती हो, उम्र भर दोनों तुमसे लड़ते ही रहें? अम्मी को हंसी आ गई थी। नहीं, मोहल्ले की लड़कियों से जाकर लड़ें, मैं कौन लगती हूँ दोनों की। बिल्ली चाय मिलेगी? उसी पल रबी आकर कहने लगा। साथ ही इशारे से सजील से पूछा भी कि क्या हुआ, तो वो किचन के दरवाजे पर ही खड़ा था, शाना उचका कर मुस्कुरा कर रह गया, जबकि वो जलकर रबी से कह रही थी, खून गरम है मेरा, पियोगे? दूं? अपने बॉस को दो, मुझे तो चाय चाहिए। रबी हंसता हुआ उसके पास आ रुका था। क्या बात है बिल्ली, इतनी गरम क्यों हो? तुम दोनों की वजह से, वो दोनों को घूर कर बोली। हैं? क्यों? तुम दोनों ही बिल्कुल निकम्मे हो गए हो। कोई नई बात कर यार, रबी बेसाख्ता मुस्कुराया था। मतलब ये कि मैं ये मान लूं कि अब तुम लोग मुझे बड़ी समझने लगे हो, मेरी इज्जत करने लगे हो। बहुत देर बाद वो मुस्कुराई थी और मोहब्बत भी। रबी ने फौरन इजाफा किया था। वो तो तुम दोनों सदा से करते हो मुझसे, अब इज्जत भी करने लगे हो तो मैं भी इतराऊंगी जरूर। चलो इसी खुशी में बता दो कि क्या खाओगे, आज रात का खाना मैं बनाऊंगी। बीबी बख्शो हमें, वो जो देर से चुप था फौरन बोला। पानी में आटा डालकर गूंदते देखा है मैंने तुम्हें, खाना कैसा बनाओगी ये मैं बखूबी जान सकता हूँ। बॉस, वो मेरी पहली कोशिश थी, वो चिढ़ कर बोली। तो अपनी कोशिश हम पर ना आजमाओ भाई, पास पड़ोस में भेज दिया करो। क्या करूं, मजबूरी है, पास पड़ोस में तुम जैसे बंदर तो है नहीं कि ट्राई करूं। ए, क्या मतलब है? हाँ, रबी ने सर पे हाथ झाड़ दिया था। वही जो तुम समझते हो, वो हंसी थी। रबी, तुम चाय पीने आए थे या बहस करने? अम्मी ने बिलाखिर टोका था। अम्मी यार पीऊंगा तो तब ना जब ये बिल्ली बना कर देगी। मैं बना रही हूँ, तुम पियोगे बॉस? वो पूछती हुई किचन कैबिनेट की जानिब घूम गई थी। बशर्त ये कि वो चाय ही हो। वो शरारत से मुस्कुराया था।
क्या मतलब है तुम्हारा बॉस? वो चिढ़कर उसे मारने लपकी तो वो हंसता हुआ तेजी से भाग गया, ये कहता हुआ कि आइसक्रीम ला रहा हूँ, बहुत सारी चाहिए मुझे, वो पीछे से चिल्लाई थी। यार सज्जू, डिग्री लेने के बाद जॉब मत ढूंढना, बल्कि आइसक्रीम पार्लर खोल लेना। रबी भी हंसता हुआ सजील के पीछे ही चला गया था। ये क्या बात हुई अम्मी? वो मुड़कर अम्मी से पूछने लगी तो अम्मी कुछ कहने के बजाय मुस्कुरा दी। वो दोनों अपनी तालीम मुकम्मल करके आजकल जी जान से नौकरी की तलाश में जुटे हुए थे। हर सुबह बड़े जोश से घर से निकलते थे और शाम ढले मुंह लटकाए वापस आ जाते थे। शाबाश जवानों, लगे रहो, अभी तो सिर्फ तीन माह बीते हैं और जिस शय की तुम दोनों को तलाश है ना, उसे हासिल करने के लिए तीन साल भी बीत जाएं तो कोई अनोखी बात ना होगी। बस लगे रहो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। वो उनका हौसला बढ़ाने से ज्यादा मजाक उड़ाया करती थी। सम्मी की बच्ची, तुम्हारे मुंह में खाक। रबी खूब ही चलता था। तुम तो चाहती ही नहीं कि हमें नौकरी मिले। लो भला, मैं क्यों ना चाहूंगी? तो फिर मजाक क्यों उड़ाती हो हमारा? सजील भी चिढ़ता था। कमाल है बॉस, मैं तो हौसला बढ़ाती हूँ। वो हैरत का मुजाहरा करती। इस तरह ताव दिलाकर दोनों मजीद चिढ़ते हैं तो और क्या करूं फिर? दुआ नहीं कर सकती कि हमें जॉब मिल जाए? तो यूं कहो ना बॉस, वैसे तुम दोनों खुद भी नमाजों की पाबंदी कायम रखो तो फिर कोई वजह नहीं कि तुम्हारी दुआएं कबूल ना हो। वो कहती तो दोनों मुस्कुरा देते और फिर अगले ही दिन फिर से चल देते थे नौकरी की तलाश में। बस इसी तरह दिन गुजरते जा रहे थे और इन्हीं गुजरते दिनों के साथ साथ दोनों ने समाना में बड़ी जबरदस्त तब्दीली नोट की थी। दोनों सारा दिन तो घर से बाहर रहते थे, मगर जब शाम को घर लौटते तो वो ज्यादातर मुसल्ले पर ही बैठी मिलती थी। कभी नमाज पढ़ रही होती तो कभी वज़ाइफ में मुनहमिक होती थी। दोनों ने तो अक्सर रात गए भी उसे मसरूफ इबादत देखा था। यार सज्जू, ये चक्कर क्या है? आजकल हमारे अतराफ के लोग बड़े आबिद और ज़ाहिद होते जा रहे हैं। उस रोज भी जब दोनों वापस लौटे तो साबका दिनों की तरह उसे मुसल्ले पर बैठा देखकर रबी कदरे शरारत से सजील से बोला था, चक्कर क्या होना है यार, इंटर का फाइनल एग्जाम सर पर है, इसलिए इबादत शुरू कर दी है लोगों ने। जवाबन वो भी शरारत से कहने लगा, दिमाग नाम की कोई शय तो है नहीं लोगों के पास कि जिसके बलबूते पर पास हुआ जा सके, इसलिए दुआएं और वज़ाइफ किए जा रहे हैं। दोनों एक दूसरे के हाथ पर हाथ मारकर हंसे जा रहे थे। तभी वो मुसल्ले से उठी थी और दोनों को घूरती हुई किचन की जानिब चली गई थी।
क्या खीखी लगाई है तुम दोनों ने? क्यों डिस्टर्ब करते हो इसे? अम्मी आकर डांटने लगी थी। खुद को तो इतनी तौफीक नहीं होती कि पांच नमाजों के अलावा भी कोई इजाफी इबादत कर जाएं। यार अम्मी हमने क्या किया, हम तो अपनी बात कर रहे थे। रबी हंसी रोक कर बोला, खूब समझती हूँ मैं तुम्हारी अपनी बातें। चलो उठो, जाकर मुंह हाथ धो, तब तक मैं चाय लाती हूँ। वो बोली तो रबी उठकर अपने कमरे की जानिब चल दिया, जबकि वो जाने के बजाय उनके करीब खिसक आया था। सज्जू बेटा क्या हुआ? उसने एकदम ही उनके शाने पर सर रखा तो वो फिक्रमंदी से पूछने लगी। छह माह चची जान, छह माह बीत गए और अब तक एक जॉब तक ना हासिल कर पाया। वो धीरे धीरे कहने लगा। जब पढ़ता था तो सोचता था कि अपने पैरों पर खड़ा हो जाऊंगा तो बेशुमार खुशियां दूंगा मैं अपनी जात से आप सबको, लेकिन अभी तक मैं कुछ भी नहीं दे पाया, बस लेता ही जा रहा हूँ और पता नहीं कब तक। सज्जू नहीं बेटा, अम्मी ने मोहब्बत से उसके पीठ सहलाते हुए बात काटी थी। यूं नहीं सोचो बेटा, हमने तुम्हें दिया क्या है, सिर्फ मोहब्बतें ही ना। तो बेटा वो तो हक है तुम्हारा। और रही बात पैसों की, तो मैं अच्छी तरह जानती हूँ कि कभी तुमने एक पैसे का मुतालबा नहीं किया है हमसे। जब से बाशऊर हुए हो अपने अखराजात खुद ही पूरे कर रहे हो ट्यूशंस के जरिए। कब तुमने हमसे कुछ मांगा है बेटा? हमने तो जो कुछ भी तुम्हें दिया तुम्हारा हक समझ कर दिया है। ऐसी बात मत सोचा करो मेरे बच्चे, और खुदा से अच्छी उम्मीद रखो कि वो अपने बंदों को मायूस नहीं करता, वो नवाजता है, देर से सही मगर देता जरूर है। चलो उठो अब, जाओ फ्रेश होकर आओ। अम्मी ने कहते हुए बड़ी मोहब्बत से उसका सर अपने कंधे से हटाया था। बॉस क्या हुआ? उसी पल वो आकर पूछने लगी तो वो कुछ कहने के बजाय नफी में सर हिलाकर मुस्कुरा दिया। फिर उठकर अपने कमरे की तरफ चला गया था। कुछ खा लो बेटा। और जब चेंज करने के बाद दोनों ने सिर्फ चाय पीने पर इक्तफा किया तो अम्मी कहने लगी, अब रात को खाएंगे चची जान, देर ही कितनी है। वो बोला तो अम्मी ने इसरार नहीं किया। फिर चचा भी ऑफिस से आ गए तो दोनों कुछ देर बैठकर उनसे बातें करते रहे। फिर मगरिब की अजान होने लगी तो उनके साथ ही उठकर चले गए थे। और जब नमाज अदा करके लौटे तो हस्बे साबिक समाना को अपने कमरे में मसरूफ इबादत ही पाया था। यार क्या बात है, ये मुल्लानी क्यों हो गई है? दोनों उसके कमरे में झांक कर वापस पलट गए थे, क्योंकि जानते थे कि अब वो ईशा से पहले अपने कमरे से नहीं निकलेगी। और फिर रात के खाने के बाद सबने सोने के लिए अपने अपने कमरों की राह ली थी। दिन भर की थकन गालिब थी, इसलिए रबी तो बिस्तर पर पड़ते ही सो गया, उसे नींद न आई। कितनी ही देर तक करवटें बदलते रहने के बाद भी नींद मेहरबान न हुई तो वो उठकर छत पर आ गया। चार सू खामोशी छाई थी, मगर तारीकी को स्ट्रीट लाइट्स ने नीम रोशन कर रखा था।
वो सोचों में गुम कितनी ही देर तक खड़ा, सर ऊंचा किए, आसमान की बेकरां वसतों में टिमटिमाते हुए बेशुमार तारों को देखे गया। चौंका तो उस वक्त जब किसी ने पीछे से शाने पर हाथ रखा था। सजील, क्या हुआ? वो अब उसके रूबरू खड़ी पूछ रही थी और वाज़ेह तौर पर ठिठका था, इसलिए कि शायद पहली बार उसने उसे बॉस कहने के बजाय सजील कहकर मुखातिब किया था। हाँ? कुछ नहीं, वो नफी में सर हिलाकर मुस्कुराया था। फिर यहाँ क्यों खड़े हो? नींद नहीं आ रही थी इसलिए। उसने कहकर तवील सांस ली, फिर सीने पर हाथ बांधते हुए उसे बगौर देखा। उसकी आंखें बता रही थीं कि वो नींद से उठकर आई है। क्यों? वो पूछ रही थी। तुम क्यों जाग रही हो अभी तक और तुम्हें कैसे पता चला कि मैं यहाँ हूँ? वो जवाब देने के बजाय सवाल करने लगा था। मैं तुम्हारे कमरे में पानी का जग रखना भूल गई थी और अभी आंख खुली तो याद आया, मैं पानी रखने गई तो देखा तुम नहीं थे, भाई सो रहा था। मैंने सोचा तुम शायद ऊपर होगे। चलो अब सो जाओ चलकर, बहुत रात हो गई है, वो कह रही थी। हम्म तुम जाओ, जब नींद आएगी तब सो जाऊंगा जाकर, उसने कहकर एक बार फिर आसमान में चमकते तारों पर नजरें जमा दी थीं। जॉब नहीं मिल रही इसलिए परेशान हो, वो जाने के बजाय पूछने लगी। तुमसे किसने कहा कि मैं परेशान हूँ? पता नहीं। वो रीलिंग पर कोहनियां टिकाकर नीचे गली में देखने लगी थी। एक बात कहूँ सिजील? हम्म। उसके लबों से फिर अपना नाम सुनकर वो मुस्कुरा दिया था। इस तरह परेशान होने से क्या जॉब मिल जाएगी तुम्हें? नहीं ना, और जब तक मिलती नहीं है तुम्हारी मतलूबा जॉब तब तक कोई और काम कर लो, छोटा मोटा सही। वो तो मैं करता ही हूँ समन। अच्छा हाँ, वो कोचिंग सेंटर ना, उसे गोया अचानक याद आया था। तो फिर क्यों इतनी फिक्र करते हो? बेकार तो नहीं बैठे हो ना, कुछ तो बहरहाल कर रहे हो ना। हाँ, मगर वो मेरा टारगेट तो नहीं है समन। टारगेट भी पालोगे इंशाल्लाह, वो बोली थी। दुआ करती हो मेरे लिए? वो पूछने लगा। ये कोई पूछने वाली बात है? दुआओं में तो मैं गैरों को भी याद रखती हूँ सिजील, तुम तो मेरे अपने हो, वो कहकर मुस्कुराई, फिर जीनों की तरफ बढ़ गई, ये कहती हुई के चलो बस अब चलकर सो जाओ, बेफिक्र होकर, इंशाअल्लाह बहुत जल्द तुम और भाई अपनी मंजिल पालोगे, वो कह रही थी और वो चुपचाप उसके पीछे चल दिया था। अम्मी जी दुआ करना कि आज हम कामयाब लौटें, सुबह नाश्ते पर रबी कह रहा था। मैं तो रोज ही दुआ करती हूँ बेटा, अम्मी मुस्कुरा दी। I know अम्मी, मगर आज मैं बल्कि हम शिद्दत से चाहते हैं कि आपकी दुआ कबूल हो जाए। आज जिस फर्म में इंटरव्यू के लिए हम जा रहे हैं ना, वहां अगर जॉब मिल गई तो अम्मी जी यूं समझिए कि लाइफ बन गई हमारी। क्यों सज्जू? रबी ने कहते हुए उसे ताईद चाही थी।
हाँ चची जान, वो सर हिलाकर कहने लगा, अगर उस फर्म में जॉब मिल गई ना तो बकौल रबी वाकई लाइफ बन जाएगी हमारी। बहुत पुरकशिश सैलरी देती है वो फर्म और दीगर सहूलियात भी। तो बेटा काम भी वैसा ही लेते होंगे ना? अब्बू बोले थे। काम से घबराता कौन है चाचा जान? वो कहकर धीरे से हंस दिया। वैकेंसी कितनी है? समाना पूछने लगी। चार। तो बस दो तुम दोनों के लिए फिक्स हैं ही, इस यकीन के साथ जाओ तुम दोनों। आखा तो बिल्ली क्या तुम वहां की एमडी हो? रबी मुस्कुराकर पूछने लगा। यही समझ लो तुम। वो बोली तो दोनों महज हंस कर रह गए। फिर नाश्ता करके तैयार होकर दोनों चले गए थे और वापसी में उस रोज दोनों ने बहुत देर कर दी थी। हर रोज तो दोनों शाम होने तक लौट आते थे, मगर आज शाम रात में बदल गई थी और दोनों हनूस वापस नहीं आए थे। तो अम्मी के साथ अब समाना भी परेशान होने लगी थी। रबी के अब्बू, पता करें ना कहाँ रह गए मेरे बच्चे? अम्मी तो बस रो देने को थी। अरे भाई आ जाएंगे, बच्चे नहीं हैं वो जो तुम इतना परेशान हो रही हो, अब्बू इत्मीनान से कह रहे थे, मगर अम्मी को चैन ना था। पांच मिनट में दस चक्कर वो सहन के लगा चुकी थी और ग्यारहवां शुरू होने ही वाला था कि मान दोनों आगे पीछे सलाम करते हुए दाखिल हुए थे। कहाँ रह गए थे मेरे बच्चे? अम्मी तेजी से दोनों की जानिब लपकी और दोनों ने हंसते हुए उनका एक एक बाजू थाम कर उन्हें घुमा डाला। अरे रे, वो बेहद बौखला गईं। रबी बेटा सुन तो, सज्जू ए बेटा छोड़ छोड़ मुझे। उनकी चीखें बेसाख्ता थीं और दोनों बेतहाशा हंसते हुए उन्हें उठाकर अंदर ले आए थे। अल्लाह पागल बना देते हैं ये लड़के। अब वो फर्श पर बैठी पूरी तरह हाँफ रही थीं। उनकी चीखें सुनकर अब्बू और समाना भी आ गए थे, जबकि उन दोनों ने अम्मी के कंधे पर सर टिकाया था। जॉब मिल गई हमें, दोनों एक साथ बोले थे, और आज हम पहले दिन काम करके आ रहे हैं। वो फिर एक जबान थे। अल्लाह का शुक्र है। अम्मी दोनों के सर सहलाकर मुस्कुरा उठी। मोहब्बत से उनके खुशी से चमकते चेहरों पर हाथ फेरा था। अब्बू भी पास ही बैठ गए थे। तब दोनों बारी बारी से तफसील बताने लगे। हमें सिलेक्ट करके फौरन ही काम भी सौंप दिया गया चाचा जान। हाँ अब्बू जी, कितने मिनट तो हमें यही यकीन करने में लग गए कि हमें वाकई जॉब मिल गई है। चलो अच्छा है, अल्लाह का करम है। अब दोनों जरा संजीदगी अख्तियार कर लो और दिल लगा कर काम करो, अब्बू कहकर मुस्कुराए थे। और मैं अपनी बहू की तलाश शुरू कर दूं। क्यों? अम्मी बोली। ओह नो अम्मी जी, अभी नहीं, अभी तो नौकरी मिली है, जरा दो तीन साल गुजरने दें फिर। रबी फौरन बोला था और सजील ने अतराफ में नजरें डाली थीं। समाना उसे नजर नहीं आई।
समन कहाँ चली गई? वो ज़ेरे लब मुस्कुराकर पूछने लगा तो अम्मी ने उसके कमरे की तरफ इशारा कर दिया। यार कमाल लड़की है ये, हम इतने खुश खुश लौटे हैं और इसने हमें मुबारकबाद भी नहीं दी। चलो देखें कमरे में घुस कर क्या कर रही है। रबी कहता हुआ उठकर उसके कमरे की जानिब चल दिया तो वो भी पीछे हो लिया। ए सुमन, समी, दोनों आवाजें देते हुए उसके कमरे में दाखिल हुए थे, मगर उसे नमाज में मशगूल देखकर एकदम खामोश हो गए। यार मगरिब का वक्त तो बीत गया और ईशा की अजान अभी हुई नहीं, फिर ये कौन सी नमाज पढ़ रही है? वो हैरान सा रबी के साथ ही उसके कमरे से निकला था। फिलहाल वो शुक्राने के नवाफिल अदा कर रही है। अम्मी उसकी बात सुनकर बोली, किस लिए? दोनों ही चौंके थे। तुम दोनों को जॉब जो मिल गई है, और तुम क्या जानो कि मेरी बच्ची ने कितने वजाइफ किए थे तुम दोनों की नौकरी के लिए, और आज जब खुदा के करम से तुम लोग कामयाब हुए हो तो वो शुक्राना भी अदा ना करे। तुम्हारी तरह नाशुक्री तो है नहीं, अम्मी बता रही थीं। साथ ही दोनों को जता भी रही थीं। जभी तो रबी फौरन बोला था, अम्मी जी अब ऐसे भी नहीं है हम, मगरिब की नमाज के साथ ही शुक्राने की नमाज अदा करके हम घर लौटे थे। आपने हमें पहले क्यों ना बताया चाची जान, हम कितना तंग करते रहे हैं सुमी को। वो कदरे खफत से कह रहा था। उसने मना किया हुआ था। अच्छा खैर तुम लोग जाओ, अब चेंज करो, तब तक मैं चाय बनाती हूँ। पियोगे या खाना खाओगे? अम्मी कहकर पूछने लगी। चाय पियेंगे अम्मी, खाना बाद में, रबी बोला तो वो किचन की तरफ चली गईं और वो दोनों अपने मुश्तरका कमरे में चले आए थे। यार ये लड़की है क्या आखिर? वो टाई खोलता हुआ बोला था। बहन किसकी है? रबी इतराया। इतरा मत, पार्टनर तो मेरी ही है। उसने हंसते हुए टाई रबी पर उछाल दी थी। यार बिल्ली इतना चाहती हो हमें, अंदाजा नहीं था। दोनों चाय पी रहे थे जब वो उनके पास आकर बैठी तो रबी कहने लगा, चाहत बेअंदाजा ही होनी चाहिए भाई। क्यों सजील? उसने मुस्कुराकर तस्दीक चाही। यस ऑफ कोर्स, उसने फौरन ही तस्दीक कर दी। सजील? रबी चौंका। क्यों, अब ये तुम्हारा बॉस नहीं रहा? नहीं। अरे क्यों? क्योंकि अब मैं इसकी पार्टनर नहीं रही। इसने मुझे अरसा हुआ पार्टनर कहना छोड़ दिया है। तो क्या हुआ, समझता तो पार्टनर ही है ना। मैं भी समझती तो बॉस ही हूँ। कहूँ ये जरूरी तो नहीं। वो मुस्कुराती हुई कहकर उन दोनों के खाली कप लेकर चली गई। बात क्या है प्यारे, पूरी बत्ती सी निकाले बैठे हो, बता दिया क्या तुमने उसे? रबी शोखी से पूछने लगा।
वो नफी में सर हिलाकर मुस्कुराया था। फिर वो खुद जान गई है। कैसे? जैसे तुमने जाना था। मैंने तो आंखें पढ़ी थी तुम्हारी, उसने भी पढ़ ली होंगी। वो धीरे से हंस दिया। तो फिर बैंड बजवा दूं? रबी शरीर हुआ। अभी नहीं यार। क्यों, हर्ज क्या है? अभी उसे पढ़ने दो, कम अज कम ग्रेजुएशन तो कर लेने दो, तब तक मैं काफी रकम कमा लूंगा। एक घर बनाऊंगा छोटा सा, फिर उसे ले जाऊंगा अपने संग। क्या ये तुम्हारा घर नहीं है सजील? रबी संजीदगी से पूछने लगा। ना होता तो मैं यहाँ रहता ही क्यों रबी? वो कहने लगा। प्लीज तुम कोई गलत मतलब अखज़ मत करो। मैं तशना हूँ यार, बहुत तशना हूँ अंदर से। जब जब चची ने प्यार किया मुझे अम्मी याद आई। जब जब चचा ने गले लगाया मुझे लगा मेरे अब्बू हैं। मैंने शिद्दतों से चचा चची तुम्हारी और समी की मोहब्बतें महसूस की हैं रबी, फिर भी मैं तशना हूँ। पता है क्यों? क्योंकि जहन के किसी गोशे में हमेशा ये ख्याल मौजूद रहा है कि काश मेरे माँ बाप भी होते। सज्जू मेरे यार, रबी ने एकदम ही उसे खुद से लगा लिया था। ऐसा क्यों सोचते हो? मैं दानिस्ता नहीं सोचता रबी, ये तो फितरी ख्वाहिश है। वो कहने लगा। आज बताऊं तुम्हें, एक बार मैं नानी के घर भी गया था अम्मी से मिलने। शायद चौदह पंद्रह साल का था मैं उस वक्त। वहां जाकर मालूम हुआ कि अम्मी ने भी अपना दूसरा घर बसा लिया है। तब मैं अम्मी के घर गया, अपना तारुफ दिया उन्हें, मगर उन्होंने मुझे पहचानने से इनकार कर दिया। कितनी सख्त दिल थी वो रबी। माएं ऐसी तो नहीं होती जैसी मेरी है। मुझसे वो चंद बातें ही कर लेती, इससे ज्यादा मैं कुछ चाहता भी तो नहीं था उनसे। मगर वो बात मुकम्मल किए बगैर ही चुप हो गया था। फिर तुम दोबारा मिले उनसे? कितनी ही देर चुप रहने के बाद रबी उससे पूछने लगा। नहीं, उसने नफी में सर हिला दिया। अम्मी दूर थी तो तुम उनसे मिलने गए, अब्बू तो तुम्हारे यहीं पास ही थे ना सज्जू, फिर उनसे क्यों ना मिले तुम? अब्बू का रवैया मैंने देखा था, बरता था, उनकी लाताल्लुकी से वाकिफ था, इसलिए मैंने कभी उनसे मिलने की कोशिश नहीं की। अम्मी के बारे में नहीं जानता था, इसलिए उनसे मिलने चला गया और मायूस होकर लौट आया। बड़े अब्बू जब मस्कत जा रहे थे तब तो तुम्हें उनसे मिलना चाहिए था ना? मैं गया था रबी, वो तवील सांस लेकर कहने लगा, मगर उन्होंने मेरी आमद का कोई नोटिस ही ना लिया। और अब भी जाता हूँ रबी उनके पास, जब वो साल दो साल बाद वापस आते हैं तब भी मिलने जाता हूँ, मगर उनका रवैया अजनबी सा होता है। मैं जाता हूँ और ढेरों उदासियां लेकर वापस आ जाता हूँ। दुखी इसलिए नहीं होता कि तुम सब जो मेरे अपने हो। मैं अक्सर सोचता हूँ कि अगर तुम सब इतनी मोहब्बत से ना अपनाते मुझे तो क्या होता मेरा। जाने में होता तो क्या ऐसा होता जैसा कि आज हूँ? शायद नहीं। तुम सबकी मोहब्बतें ना मिली होती तो आज मैं ऐसा ना होता। रबी, है ना?
हम्म शायद। शायद नहीं, यकीनन। यार मोहब्बतें ही इंसान को परफेक्ट बनाती हैं, जैसा कि मैं हूँ। तुम सबकी मोहब्बतों की बदौलत। वो धीरे से हंसा तो रबी भी मुस्कुरा दिया था। सज्जू बेटा, जरा छत पर से गेहूँ तो लाना। मैंने धूप दिखाने को रखे थे। वो सहन में बिछी चारपाई पर लेटा कोई किताब देख रहा था जब अम्मी ने अंदर से आवाज़ दी थी। लाया चची, वो कहता हुआ उठा, किताब बंद करके वहीं चारपाई पर रखी और छत पर जाने वाले जीनों की तरफ़ बढ़ गया। बड़े से मकान के दरो दीवार तो तीन हिस्सों में मुनकसम थे, मगर छत मुश्तरक थी। उस तक जाने वाला जीना भी। उसने तेज़ी से जीना तय किया था, लेकिन अभी छत पर कदम रखे नहीं थे कि मान। अम्मी बस मैं तंग आ चुकी, कल से कॉलेज नहीं जाऊँगी। उसकी सौतेली बहन फायजा अपनी अम्मी से कह रही थी, वो वहीं रुककर सुनने लगा। चादर ओढ़ूं या बुरका? वो कमीना मेरा पीछा नहीं छोड़ता, जाने कैसे पहचान जाता है। मैं तंग आ गई हूँ अम्मी। मैं भी क्या करूँ? गई तो थी तुम्हारे साथ कि उससे बास पुरस करूँगी, मगर उस पर तो कुछ असर ही नहीं। उल्टा मुझसे ही बदतमीजी करने लगा था। अम्मी बेबसी से कह रही थी। तभी से तो वो और पीछे लग गया है। मैं बता नहीं सकती अम्मी कि कैसे ओछे ओछे फिक्रे कसता है। रस्ते भी बदल चुकी हूँ कॉलेज जाने के, फिर भी वो पीछा नहीं छोड़ता है। काश के अब्बू यहाँ होते या समीर ही इतना बड़ा होता कि बहन की तरफ़ उठने वाली गलीज आँखें फोड़ डालता। फायजा कहते कहते रो पड़ी थी। ना ना बेटा, अम्मी दिलासा देने लगी। ये मैं तुम्हारे चचा से बात करती हूँ बेटा। वो यकीनन कुछ ना कुछ करेंगे और नहीं अम्मी, प्लीज़, फायजा मना करने लगी। वो क्या सोचेंगे मेरे बारे में? कुछ नहीं सोचेंगे बेटा, वो हमारे अपने हैं। नहीं अम्मी, आप किसी से मत कहिए, मैं सर ना उठा सकूँगी फिर उनके सामने। लेकिन इस तरह तो बात नहीं बनेगी बेटा, इससे पहले कि वो किसी बाहरी आदमी से सुने, मैं खुद बता देती हूँ उन्हें। वो ज़रूर कुछ ना कुछ करेंगे बेटा, तुम मुतमईन रहो, अम्मी समझा रही थी। नहीं ना अम्मी, वो छोटी चची तो बात का बतंगड़ बना देंगी और बड़े चचा चची तो इतने अच्छे हैं, इसलिए मैं उनके सामने शर्मिंदा नहीं होना चाहती। वो ये तो ज़रूर सोचेंगे ना कि मेरी भी कोई गलती रही होगी जो वो खबीस पीछे लगा है। फायजा को बस यही खदशा था कि चचा चची उसे ही गलत न समझें और कबल इसके कि वो मजीद कुछ कहती या अम्मी बोलती, वो बाकी मांदा दो सीढ़ियाँ फलांग कर छत पर आया और कनखियों से दोनों को देखता हुआ उसी जानिब बढ़ गया जहाँ अम्मी ने कपड़ा बिछा कर गेहूँ फैलाए थे। उसने एहतियात से कपड़े समेटे और वापसी के लिए पलटा तो देखा दोनों माँ बेटी उसकी तरफ़ पीठ किए खड़ी अब नीचे गली में देख रही थीं।
ये मुझसे नहीं कह सकती थी। क्या मैं इसका भाई नहीं हूँ? वो सोचता हुआ तेजी से जीना उतरता चला गया था। चची जान, ये पकड़ें। गेहूं की पोटली अम्मी को थमा कर वो दोबारा सहन में चारपाई पर आ बैठा था। भाई कहाँ गायब है आज? उसने किताब खोली ही थी कि समाना पूछती हुई चली आई। अपने किसी दोस्त से मिलने गया है, वो बोला। तुम क्यों नहीं गए? छुट्टी तो है। समन बीबी, क्या ये जरूरी है कि रबी का दोस्त मेरा भी दोस्त हो? वो कहकर मुस्कुराया, फिर उसे बैठने का इशारा किया तो वो चारपाई के दूसरे सिरे पर टिक गई। एक बात पूछूं समन? वो बनजर गायर उसे देख रहा था। क्या? जाने क्यों वो घबरा गई थी। चेहरे की उड़ती रंगत सजील ने साफ महसूस की। पागल, जेर लब कहकर उसने निचला लब दांतों तले दबा लिया, मगर मुस्कुराहट फिर भी छुपा न सका। कैसी छुई मुई सी हो जाती हैं ये लड़कियां किसी को चाहकर, वो सोचकर बेसाख्तगी से हंसा था। क्या हुआ? वो मजीद बौखलाई। क्या? वो हंसी रोक कर अनजान बन गया। तुम हंसी क्यों? तुम तो मेरे हंसने पर पाबंदी लगाओगी। फिर हंसा। नहीं, वो तो बस यूं ही। वो एकदम ही उठकर जाने लगी, मगर उसने जाने नहीं दिया। समन बैठो, मुझे बात करनी है तुमसे। वो उसे दोबारा बैठने का इशारा करके बोला था। कौन सी बात? वो बैठी नहीं थी। तुम्हारा कॉलेज टाइम क्या है? उसने पूछा तो उसने जैसे इत्मीनान की सांस ली और वो मुंह फेर कर मुस्कुरा दिया। पौने ग्यारह बजे पहला लेक्चर होता है मेरा। क्यों? वो जवाब देकर सवाल पूछने लगी। फायजा तुम्हारे कॉलेज में है? हाँ है तो। यही टाइमिंग है उसकी भी? नहीं, बाजी का पहला लेक्चर साढ़े सात बजे होता है, वो आर्ट्स में है ना। मगर तुम क्यों पूछ रहे हो? वो अब हैरान थी, क्योंकि आज से पहले उसने फायजा के बारे में कुछ नहीं पूछा था। बस यूं ही, वो बोला। यूं ही कोई बात नहीं पूछी जाती, और फायजा बाजी के बारे में तो कतई नहीं। अच्छा, वो क्यों? वो बेसाख्ता मुस्कुराया था, क्योंकि आज से पहले तुमने कभी नहीं पूछा उनके बारे में। क्या वो पूछती है मेरे बारे में? नहीं। तो फिर मैं कैसे पूछता समन? उसने कभी मुझे भाई समझा ही नहीं। तो फिर आज क्यों पूछ रहे हो? बस यूं ही ख्याल आ गया था। मैं दुआ करूंगी कि बस यूं ही फायजा बाजी समेत बड़े अब्बू और अम्मी को भी तुम्हारा ख्याल आ जाए। वो आए या ना आए मुझे परवाह नहीं। तुम बताओ, तुम्हें कितना ख्याल है मेरा? वो मुस्कुराहट छुपा कर पूछने लगा। क्या मतलब? वो एक बार फिर बौखलाई थी। ये क्यों पूछा तुमने? क्या मैं तुम्हारा ख्याल नहीं रखती? हम्म, उसने नफी में सर हिलाया। क्यों झूठ बोलते हो? इसमें झूठ क्या है बताओ? कब से मैं मुंतजिर हूं, तुमने चाय दी मुझे?
मुझे क्या पता तुम्हें चाय चाहिए, कहते तो देती ना, या इल्हाम होता मुझे। वो बड़बड़ाती हुई आगे बढ़ गई थी। इल्हाम ही होता है समन बीबी, ना होता तो जानती ही कैसे कि तुम मेरी कौन हो। वो बेसाख्ता हंसा था जबकि वो अनसुना करती हुई तेजी से अंदर जा चुकी थी। नाश्ते से फारिग होकर वो उठा और वॉल क्लॉक पर नजर डालकर अपने पोर्शन की तरफ गया तो अम्मी अब्बू समेत रबी और समाना ने भी एक दूसरे को इस्तफामिया नजरों से देखा था। क्या बात है, ये उधर क्यों गया है? रबी सवाल होठों पर ले आया था। क्यों ना जाए, वो उसका भी तो घर है। अम्मी मुस्कुराई थी। न, नहीं, मेरा मतलब है बड़े अब्बू तो फिलहाल है नहीं, फिर वो वहां क्यों गया है? रबी ने वजाहत की। होगा कोई काम, अब्बू कहने लगे, और तुम दोनों उससे कुछ नहीं पूछोगे इस सिलसिले में, समझ गए? आप ना कहते तब भी हम ना पूछते अब्बू जी, वो कहने लगी। वो उसका भी घर है, जब चाहे जाए आए, हमें भला क्यों ऐतराज होने लगा, हम तो बस हैरान थे। वो कहकर नाश्ते के खाली बर्तन समेटने लगी थी और दूसरी तरफ वो अपने ही पोर्शन में अजनबियों की तरह दाखिल हुआ था और अब दहलीज पे खड़ा कह रहा था, फायजा तैयारी करो कॉलेज जाने की, मैं पहुंचा दूंगा। वो कहकर रुका नहीं, वापसी के लिए पलट गया था और फायजा जो अम्मी और समीर के साथ नाश्ता करने बैठी थी, कितने ही लम्हे सकता ज़दा सी होकर उसे देखे गई और फिर एकदम ही उठी और दौड़कर उस तक पहुंच गई थी। भाई, उसका बाजू थामते हुए वो शिद्दतों से रोई थी। मेरी बहन, मगर पागल सी, उसने मुस्कुराते हुए मोहब्बत से उसे समेटा था। अब रो क्यों रही हो, तैयार होकर आओ, मैं मुंतजिर हूँ। किसी शिकवे या शिकायत के बजाय वो लबों पर मध्यम सी मुस्कुराहट लिए उसके आंसू साफ करता हुआ कह रहा था, अब कभी ये मत कहना कि तुम्हारा कोई बड़ा भाई नहीं है, मैं जो हूँ फायजा। चलो जाओ, जल्दी से चेंज करके आओ वरना लेट हो जाओगी। नाश्ता नाश्ता कर लें भाई, वो धीरे से बोली थी। मैं कर चुका, वो मुस्कुरा दिया। चलो तुम जल्दी करो। आती हूँ भाई, बस दस मिनट में। फायजा खुशी और नदामत के मिले जुले एहसास समेत मुस्कुराई, फिर वापस पलट गई और उसने गर्दन मोड़कर अम्मी के तासुरात जानने की सही नहीं की, बल्कि वहां से निकलकर सहन में चला आया, जहां रबी चारपाई पर बैठा अखबार देख रहा था और समाना नलके के पास बैठी नाश्ते के खाली बर्तन धो रही थी। वो आकर रबी के बाजू में बैठा तो उसने लम्हा भर को अखबार से नजरें हटाईं, उसे देखकर मुस्कुराया, फिर दोबारा अखबार पढ़ने लगा। पूछोगे नहीं वहां क्यों गया था मैं? वो उससे अखबार छीन कर कहने लगा, घर तुम्हारा है, जब चाहे जाओ, मैं क्यों पूछताछ करूं तुमसे तुम्हारे ही घर में जाने की? रबी कहकर धीरे से हंस दिया तो वो भी कुछ कहने के बजाय मुस्कुरा दिया। साथ ही उसे भी देखा जो धुले हुए बर्तन समेट कर अब अंदर का रुख कर रही थी।
भाई चलें। उसी पल फायजा कहती हुई चली आई तो वो बर्तन उठाए आगे बढ़ गई थी। फायजा के जुमले और अंदाज की अपनाइत महसूस करके इस बुरी तरह ठिठकी थी कि सारे बर्तन हाथ से छूट कर फर्श पर गिर गए थे। रबी यार, हवा दे कहीं बेहोश ना हो जाए। उसकी बौखलाहट पर वो बेसाख्ता हंसा था। बको मत, वो झेंप कर गिरे हुए बर्तन उठाने में लग गई थी। चलो फायजा, वो हंसी रोक कर फायजा के साथ बाहर निकल गया था। कौन है वो लड़का? आई I mean mean, रहता कहाँ है? क्या अपने ही मोहल्ले का है? वो उसके साथ चलता हुआ पूछ रहा था। पता नहीं भाई, मैं नहीं जानती, वो धीरे से बोली थी। कब से पीछे लगा है? साल हो गया शायद। फायजा की आवाज अब भी धीमी ही थी, शर्मिंदगी गालिब थी शायद। और तुम मुझे बता नहीं सकती थी? मर गया था ना मैं। ऐसा क्यों कह रहे हो भाई? उसने फौरन टोका तो सिजील ने मुस्कुराते हुए कदमों की रफ्तार तेज कर दी थी। भाई, वो जैसे ही गली का मोड़ मोड़ा, फायजा ने इज़्तिरारी से उसका बाजू पकड़ लिया। वो वो सामने से आ रहा है, ब्लैक शर्ट वाला। रिलैक्स रहो यार, मैं हूं ना, चलती रहो रोके बगैर, उसने कहते हुए तसल्ली आमेज थपकी दी थी उसके शाने पर। हेलो जान, सुनो, हम यहाँ मुंतजिर खड़े हैं और तुमने दूसरा। उसने बड़ी दीदा दिलेरी से फायजा की राह रोकी थी और जो कुछ कह रहा था कह ना पाया था, क्योंकि सिजील ने उसके गिरेबान पर हाथ डाल दिया था। पहली बार देखा है तुम्हें मैंने अपनी बहन की राहों में। उसे गिरेबान से थामे वो दांत पर दांत जमाए कह रहा था, और दूसरी बार नजर आए तो फिर मैं तुम्हें वार्निंग नहीं दूंगा। ये हमारी आखिरी मुलाकात हो, यही बेहतर होगा तुम्हारे लिए, समझ गए? उसने सुकून से बात खत्म करके उसे परे धकेला था और फिर फायजा का हाथ थाम कर आगे बढ़ गया था। वो भाई, भाई, वो बुरी तरह कांप रही थी। तब वो तवील सांस लेता हुआ उसे रास्ते के किनारे खींच कर ले गया था। पागल लड़की, डरती क्यों हो इतना? उसके कंधे से फिसलता बैग संभाल कर उसका पसीने से तर चेहरा साफ करते हुए उसने उसे खुद से लगाया था, जबकि वो हनूस खौफजदा सी पीछे मुड़ मुड़ कर देखे जा रही थी। वो ब्लैक शर्ट वाला अब वहां नहीं था, चला गया वो। वो उसकी चादर दुरुस्त करता हुआ कहने लगा, अब नहीं आएगा वो, अगर आया तो फिर मैं उसकी धुलाई करूंगा। नहीं भाई, वो खतरनाक हो सकता है, वो मना करने लगी। हाँ, ऐसे रोड रोमियोस खतरनाक नहीं, बुज़दिल होते हैं, समझी मेरी मुन्नी सी बहन। वो बेसाख्ता मुस्कुराया था। तुम्हें तन्हा जानकर ही वो तुम्हारे पीछे लगा होगा। बाप यहाँ है नहीं और भाई छोटा है, लिहाजा मैदान साफ देखकर वो तुम्हें तंग करता रहा। अब नहीं आएगा वो तुम्हारे रास्ते में, और आया तो मैं हूं ना, देख लूंगा उसे। अब चलें? उसने धीरे से हंसकर उसके गाल पर थपकी दी तो वो असबात में सर हिलाकर चल पड़ी। वापसी का वक्त बता दो, मैं लेने आ जाऊंगा, कॉलेज गेट तक पहुंचकर वो बोला था।
मैं चली जाऊंगी भाई, वो सिर्फ इसी वक्त पीछे लगता था, वापसी में नहीं, वो बोली। ओके, वो मुस्कुराता हुआ वापसी के लिए मुड़ा तो फायजा ने एकदम ही उसका हाथ पकड़ लिया। वो चौंक कर पलटा था। Thanks भाई, वो कह रही थी। आज आप ना होते तो पता नहीं क्या होता, मैं यकीनन कॉलेज छोड़ देती। ना होता तब ना, मैं तो हूँ, वो मुस्कुरा दिया। अब वादा करो कि आइंदा कोई भी प्रॉब्लम हुई तो सबसे पहले मुझे बताओगी। बताओगी ना? वो पूछ रहा था और वो इस बात में सर हिला रही थी। ओके, जाओ अब और बिल्कुल बेफिक्री से रहो कि तुम्हारा बड़ा भाई भी है तुम्हारी हिफाजत करने के लिए। है या? वो रुक कर मुस्कुराया। है ना भाई? फायजा कतरे मुस्कुराई तो वो हंसता हुआ उसके सर पर चपत लगाकर वापसी के लिए पलट गया था। यार रबी, लोग बेहोश हो रहे थे, अब क्या कंडीशन है? घर आकर वो कतरे शरारत से रबी से पूछ रहा था। जवाब में रबी का कहकहा बुलंद हुआ और वो जो पास ही बैठी थी दोनों को घूरती हुई वहां से चली गई थी। और उसी शाम जब वो रबी के साथ ऑफिस से वापस लौटा तो अम्मी ने उसके सलाम के जवाब में बड़ी मोहब्बत से उसे गले लगाकर पेशानी चूमी थी। ये खिलाफ मामूल बात हुई थी, इसलिए जहां वो ठिठका वहीं रबी भी चौंका था। ओहो अम्मी, बात क्या है? बड़ा प्यार उमड़ रहा है आज इस डफर पर। रबी हंसकर पूछने लगा। आज जी खुश कर दिया है मेरे सज्जू ने। अम्मी मुस्कुराई। वो कैसे चची जान? वो पूछता हुआ झुक के जूते के तस्मे खोलने लगा था और अम्मी रबी को फायजा के बारे में बताने लगी। वो पागल लड़की भाभी को कुछ कहने ही नहीं दे रही थी कि वो तुम्हारे अब्बू या चचा के सामने बात रखती। वो तो सिजील ने सुन लिया और फिर जो रवैया अख्तियार किया उसने मुझे ही नहीं तुम्हारे अब्बू को भी खुश कर दिया। उसने इन सब की बेगानगी के जवाब में उन्हें अपना पन दिया। बड़ी बात है ये बेटा, मैं बहुत खुश हूँ, फख्र हो रहा है अपने सज्जू पर। आपको किसने बताया ये सब? वो सीधा खड़ा होकर पूछने लगा। भाभी बता रही थी। यानी अम्मी? जाने क्यों वो हैरान हुआ। वो आती हैं यहाँ? आने जाने की क्या बात बेटा, एक ही छत तले रहते हैं, बातचीत तो रोज ही होती है। मगर मैंने तो कभी नहीं देखा उन्हें आपसे बात करते हुए। तुम्हारे सामने वो इस तरफ आती भी तो नहीं है बेटा। हम्म, वो तवील सांस लेकर अपने कमरे की जानिब चल दिया था। तो तुम सुबह फायजा के साथ इसीलिए गए थे? अम्मी से सारी तफसील जानने के बाद अब रबी उससे पूछ रहा था। हाँ, उसने सर हिला दिया। तो तुमने मुझे सुबह ही क्यों ना बताया? तुमने पूछा था?
बिना पूछे बता नहीं सकते थे। रबी लड़ने लगा था। बता तो देता, बता देता तो क्या करते तुम? मैं भी साथ चलता, दोनों जमकर धुलाई करते उस मजनू की। खैर, धुलाई वाला बंदा नहीं था, पिद्दी सा था। मेरा ख्याल है एक ही धमकी में डर गया होगा, वो कहकर हंसा, फिर संजीदगी से पूछने लगा, यार अपनी सुमी के साथ तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है? हम्म हम्म रबी कहने लगा, खुदा ना करे कि ऐसा हो, मगर मुहाल हुआ भी तो वो तो पहले ही दिन रो रो कर कयामत ढा देगी, फायजा तो है नहीं कि बर्दाश्त कर जाए। नहीं खैर, वो ऐसी भी डरपोक नहीं है जैसी तुम समझ रहे हो, वो बोला। ओए होए, अभी से तरफदारी? रबी हंसा। क्यों ना करूं, पार्टनर जो है, उसने हंसते हुए बाथरूम की राह ली थी। भाई ये आपके लिए लाई हूँ। और जब दोनों चेंज करके चाय पीने बैठे तो फायजा छोटी सी ट्रे उठाए चली आई थी। हाँ बैठो, देखूं क्या है। उसने पहले उसे अपने पास बिठाया, फिर ट्रे से रुमाल हटाया। भाई मैं नहीं जानती कि आपको क्या पसंद है, खीर बनाई है और आलू के पराठे। वो सर झुकाए यूं कह रही थी जैसे उसकी पसंद ना जानना बड़ा जुर्म हो। मुझे ये भी पसंद है बहना, वो उसके सर पर चपत लगाकर हंस दिया। आप खाएं, मैं पानी लाती हूँ। वो मुस्कुराती हुई उठकर किचन की तरफ चली गई थी। तेरे तो मजे हो गए प्यारे, रबी ने उससे पहले ही ट्रे की जानिब हाथ बढ़ाया। अबे तेरे लिए नहीं लाई मेरी बहन, उसने जल्दी से ट्रे अपनी जानिब खींच ली थी। डफर, खुद मेरी बहन के हाथों का बना ठूंसता रहता है, तब मैं कुछ कहता हूँ, चल ला इधर। रबी ने घूर कर ट्रे की तरफ दोबारा हाथ बढ़ाया था। इसे याद रखो कि तेरी बहन मेरी पार्टनर भी होती है, तो मैं तेरी बहन को पार्टनर बना लूंगा। चल ला इधर। रबी ने हंसते हुए ट्रे से पराठा उठा ही लिया। चल बे, एक पराठे और जरा सी खीर खाने के लिए तू बस कुछ औल फौल मत बकना। रबी ने एकदम हाथ उठाकर बात काटी थी। मैं सीरियस हूँ यार, शादी तो करनी ही है, फिर फायजा क्या बुरी है? और उससे पहले कि मेरा रिकॉर्ड लगाए, मैं बता देता हूँ कि तुझे साला बनाने का ख्याल अभी अभी मेरे दिमाग में आया है, समझे? पहले से कुछ नहीं सोचा था मैंने। रबी ने बात खत्म की तो वो मुस्कुराता हुआ उठकर जाने लगा। अबे क्या हुआ, कहाँ चले? बात कर लूं चची से, तुम्हारा भरोसा है कुछ? बदल गए तो? वो शौकी से मुस्कुराया। अबे डफर, तूने समझा क्या है मुझे? रबी ने खींच कर दोबारा बिठाते हुए उसे कितने ही खूंसे जड़ दिए थे। अम्मी से अभी कुछ कहने की जरूरत नहीं है, समझे?
क्यों मगर? जवाबन उसने भी रबी की धुलाई कर डाली थी। वो तो सुनते ही तारीख फिक्स करने बैठ जाएंगी। अरे उनका बस चले तो अभी पकड़ के शादी कर दे मेरी और मैं। तो इसमें हर्ज क्या है रबी? अब तो हमें जॉब करते हुए भी दो साल बीत गए। वो बात काट कर बोला था। तो छह माह या साल मजीद बीतने दो यार, जल्दी क्या है? रबी ने कहकर टांगे पसारी और कबल इसके कि वो कुछ कहता, फायजा पानी और चाय लेकर आ गई तो वो चुप ही रह गया। समी कहाँ है यार? वो पूछने लगा। आटा गूंद रही है, फायजा ने बताया। पानी में डालकर वो बेसाख्ता हंसा था तो फायजा पहले ठिठकी, फिर नफी में सर हिलाकर मुस्कुरा दी। बैठो, तुम खड़ी क्यों हो? रबी बोला था। नहीं मैं अब जाऊंगी, वो कहती हुई चली गई। तब वो रबी के शानों पर बाजू रखता हुआ कहने लगा, रबी यार आज मैं बहुत खुश हूँ, पता है क्यों? एक बहन ने भाई जो समझा है, ये कम खुशी की बात तो नहीं है। रबी मुस्कुरा दिया। एक और बात है, वो बोला। वो क्या? तुम जैसा डफर बहनोई भी मिला है ना? वो शरारत से हंसा था। खुद भी तो डफर ही हो, रबी ने घूंसा जड़ दिया था और वो एकदम ही जाने के लिए खड़ा हो गया। अब कहाँ चले तुम? यार बहुत दिन हो गए, मैंने अपनी पार्टनर को आइसक्रीम तक नहीं खिलाई, वो कहता हुआ चला गया था और जब वो दोबारा वापस आया तो हाथ में छोटा सा पैकेट था। चची जान, सुमन कहाँ है? सहन और अगले कमरे में भी वो नजर न आई तो वो अम्मी से पूछने लगा। अपने कमरे में होगी बेटा, अम्मी बोली तो वो पलट कर उस कमरे की जानिब चला गया। लम्हा भर को दहलीज पर रुक कर देखा, वो बेड पर किताबें फैलाए बैठी नोट्स बनाने में मुनहमिक थी। हेलो, वो एकदम ही करीब पहुंचकर चीखा था। या अल्लाह, वो उछलकर सीधी हो बैठी। बहरी नहीं हूं मैं, खफत से उसे घूर कर नोटबुक बंद की थी उसने। मैंने कब कहा कि बहरी हो भाई, तुम तो अनकही भी सुन लेती हो, उसने ज़ेर लब कहते हुए पैकेट उसकी तरफ बढ़ाया था। क्या है? वो दानिस्तन उसकी बात नजरअंदाज करके पैकेट की तरफ मुतवज्जा हुई थी और वो बेसाख्तगी से मुस्कुराया था। आइसक्रीम और पिज्जा लाया हूँ। मैंने तो नहीं कहा था। वो पैकेट खोलने में लगी रही। पागल सी लड़की, वो ज़ेरे लब मुस्कुराता हुआ खिड़की के पास जाकर खड़ा हो गया था। सज्जू एक बात कहूँ? आइसक्रीम का एक कप उसे देकर पूछने लगी थी। हम्म, तुम बहुत अच्छे हो, बिल्कुल वैसे ही हो जैसा मैंने सोचा था। आइसक्रीम के कप में चम्मच घुमाती हुई वो नजरें झुकाए कह रही थी। हम्म, तो सोचती भी हो मुझे। कैसा सोचा था? वो बेसाख्तगी से मुस्कुराया था। जैसे तुम हो।
कैसा हूं मैं? अब के उसके लहजे में शोखी थी, जिसे महसूस करके ही वो उसे घूरती हुई बोली थी। डफर हो। वो हंसती हुई आइसक्रीम और पिज्जा लेकर भाग गई थी। Thanks. उसकी हंसी बड़ी जानदार थी, जो उसके पीछे तक गई थी। अगले कई दिनों तक वो बाकायदगी से फायजा को कॉलेज तक पहुंचाने जाता रहा था, मगर वो रोड रोमियो उसे दोबारा नजर नहीं आया था। और जब बहुत से दिन गुजर गए तो फायजा ने भी उसे मना कर दिया ये कहकर के, भाई अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं आराम से जा सकती हूँ अकेली भी। वो बोली तो वो जैसी तुम्हारी मर्जी वाले अंदाज में शाने उचका कर मुस्कुरा दिया था। और दूसरी जानिब उसने रबी के मना करने के बावजूद अम्मी को बता दिया था कि वो फायजा से शादी का ख्वाहिशमंद है। बस फिर क्या था, अम्मी तो रबी के पीछे ही पड़ गई थीं और रबी उसे सलावतें सुनाते ना थकता था और वो भी ढिटाई से हंसता हुआ उसकी सारी उल्टी सीधी बातें सुने जाता था। मेरी समझ में नहीं आता कि तुम अभी नहीं अभी नहीं क्यों किए जा रहे हो। उस रोज अम्मी आजिज़ आकर रबी को डांट रही थीं। इस माह के आखिर में फायजा के अबू मस्कत से आ रहे हैं, बस तो तारीख तय कर दूंगी, सुन रहे हो? हाँ सुन रहा हूँ। रबी ने जल कर उसे घूंसा जड़ दिया था, जो पास ही बैठा मुस्कुरा मुस्कुरा कर उसे मजीद ताव दिलाए जा रहा था। तुम कितने कमीने हो ना सज्जू। रबी खूब ही तप रहा था। पिछले कई दिनों से हर दिन पचास बार ये जुमला सुनता आ रहा हूँ। प्यारे अब कोई नई बात कर। वो हंस रहा था। इसकी कर दें अम्मी आप। रबी अम्मी की जानिब घूमा। होगी इसकी भी, पहले तुम तो करो। अम्मी बोली, जरूरी है कि पहले मेरी ही हो? वो और भी सुलगा। हाँ जरूरी है, क्योंकि तुम्हारे पास अभी नहीं का कोई खास जवाब मौजूद नहीं है, जबकि सज्जू के पास है। पहला तो ये कि अभी समाना पड़ रही है और दूसरा ये कि ये अपना जाती मकान बनाना चाहता है। ये कोई जवाब नहीं है अम्मी, ये डफर हमारे साथ भी रह सकता है। रबी ने उसे घूरा था। मतलब ये कि घर जमाई बनकर, ताकि तुम साले सारा दिन मुझसे अपनी जूतियां सीधी करवा सको। अच्छा, उसने आंखें दिखाईं। चुप बे, वरना बजा दूंगा कान के नीचे। रबी ने बेसाख्तगी से हंसते हुए उसे खुद से लगाया था। फिर कहने लगा था, देखो प्यारे, जो तुमने सोचा है ना कि तुम्हारा जाती मकान होगा फिर तुम शादी करोगे, तो ऐसा ही कुछ मैंने भी सोचा है। मकान तो मेरा है, मगर देखो ना कितना पुराना है और मैं इसे नया लुक देना चाहता हूँ। इसके लिए मुझे कुछ वक्त तो चाहिए ताकि रकम इकट्ठी कर सकूं। जितनी रकम तुम अब तक कमा चुके हो ना, उससे ये मकान आराम से नया बन सकता है। कौन से दरो दीवार उखाड़ने हैं, बस रंगो रोगन ही तो करना है और कुछ नया फर्नीचर वगैरह लाना है, और क्या। अम्मी कहने लगी, बस भैया आ जाएं, मैं शादी कर दूंगी तुम्हारी, समझे? वो फैसला सुनाकर चली गई थी। तब सजील कतरे शरारत से कहने लगा, यार तुम्हारा ससुर तो वैसे भी बड़ा पैसे वाला है, फायजा इतना तो ले ही आएगी कि तुम अपना मकान। उफ साले, मुंह से बात करना। उसकी बात दूसरी जानिब मुड़ गई थी क्योंकि रबी ने हाथ झाड़ने शुरू कर दिए थे। तुमने मुझे समझा क्या है? हाँ डफर कहीं के। दोनों की लातें और हाथ खूब ही चल रहे थे एक दूसरे पर जब अब्बू जी दाखिल हुए थे। ये हो क्या रहा है? हाँ कुछ नहीं चाचा जान, हम तो मोहब्बत कर रहे थे। वो फौरन ही रबी को छोड़कर उठा था। हाँ अब्बू जी, रबी ने झट ताईद की तो वो मुस्कुराहट छुपाकर दोनों को घूरते हुए अपने कमरे की जानिब बढ़ गए, ये कहते हुए कि असल में सज्जू बड़े अब्बू अपने साबता रवैयों पर नादिम हैं। वो सदा तुम्हारी तरफ से गाफिल रहे हैं, फिर भी तुमने उनकी बेटी का ख्याल रखा, उसे मजबूत सपोर्ट दिया। नदामत का एहसास गालिब है उन पर शायद, इसलिए भी वो बार बार thanks कहते हैं तुम्हें। I know यार, वो बोला, मुझे उनसे कोई शिकवा नहीं है, फिर वो क्यों नादिम हैं? मुझे अच्छा नहीं लगता बाप होकर बेटे से thanks कहते हैं। हर बार मैं कहता हूँ उनसे ये सब, मगर खैर खैर उठो अब जाओ, तुम फोन सुनो, वो मुंतजिर होंगे, रबी ने कहते हुए उसे उठा दिया। चार माह में ये पता नहीं कितने नंबर की फोन कॉल्स हैं यार, मैं तो गिनती भूल गया। वो मुस्कुराता हुआ अपने पोर्शन की जानिब चला गया था और जब जरा देर बाद वापस आया तो अम्मी को बताने लगा, अब्बू जी परसों आ रहे हैं चची जान, आप जल्दी से तैयारी कर लें, इसी हफ्ते हम रबी का बैंड बजवा देंगे। हैं? ये क्या बोले तुम? अभी तो अम्मी कह रही थी कि इस महीने के आखिर तक। रबी की बौखलाहट काबिले दीद थी। अम्मी और सजील समेत समाना भी हंसने लगी थी। अब्बू जी आप समझाएं ना, मैं कहीं भागा जा रहा हूँ, रबी बेचारगी से अब्बू से कहने लगा। खदशा है भाग जाओगे, इसलिए। अब्बू इत्मीनान से मुस्कुराए थे। अब्बू आप भी बस समझते नहीं हैं मेरी बात। बखूबी समझते हैं हम कि तुम्हारे पास इतना सरमाया है कि तुम जिस तरह चाहो अपना घर सजा सको। जो जवाब तुम अब तक देते आए हो उसमें कोई दम नहीं है, समझे? अब्बू ने बात ही खत्म कर दी तो वो मुंह फेर कर मुस्कुरा दिया। चलो प्यारे, कुछ शॉपिंग वॉपिंग कर लो, परसों सुसर आ रहे हैं तुम्हारे। सजील हंसता हुआ उसे अपने साथ घसीट ले गया था। यार सज्जू तुम भी करो ना शादी, इतना अरमान था मेरा कि हम दोनों की शादियां एक साथ हों। समी भी तो अब सेकंड ईयर में आ गई है, रबी कह रहा था। प्यारे मुझे मुकम्मल ग्रेजुएट बीवी चाहिए, समझे तुम? वो शोखी से मुस्कुराया। यानी एक साल मजीद आजादी से घूमोगे? अच्छा, रबी खूब तपा। यस ऑफ कोर्स, वो हंसा, लेकिन यार मैं आजाद कहाँ हूँ? वो हर दम हर पल मेरे साथ होती है, मेरे पास होती है, मुझ में बसती है वो। वो चुप हुआ तो रबी कितनी ही देर तक खामोशी से उसे देखे गया, फिर उसके कंधे पर हाथ रखकर कहने लगा, सज्जू, यूं ही रहना सदा, बदलना नहीं। घर बदले तो फिर मेरी बहन जी ना सकेगी। ना, यूं मत कहो यार, उसने फौरन टोका, फिर शोखी से कहने लगा, हालांकि ये डायलॉग जो तुमने कहा उसे कहना चाहिए था। वो क्यों कहेगी? क्या तुमने कभी बताया उसे कि वो तुम्हारी क्या है? रबी ने हंसकर थप जमाई। नहीं, मगर जानती तो सब है ना। वो धीरे से हंसा। यार मैं जब कभी उससे कहता हूँ समी एक बात तो पूछूं या समन एक बात बताओ, तो पता है तुम्हें कैसी हरासा होती है वो। ऐसा घबराती है कि बस मजा आ जाता है उसकी सूरत देखकर। डरती ही रहती है कि कहीं मैं इकरार मोहब्बत ही न करने लगूं। मगर मैं करता नहीं हूँ, कुछ कहता नहीं हूँ। कहूंगा तो उस वक्त जबकि। वो बात अधूरी छोड़कर चुप हो गया था। जबकि? रबी ने टोका। क्यों, तुम्हें क्यों बताऊं? जब कहना होगा, जिस वक्त कहना होगा उसी से कहूंगा। साला, रबी उसे घूर कर रह गया। वो तो तू मेरा बना है पहले, समझा? वो शोखी से हंसा तो रबी भी हंस दिया। सजील, सजील, उठो ना। वो उसे आवाजें देते देते तंग आ गई थी और वो हूं हाँ करके बार बार करवट बदल रहा था। अफीम खाकर सोए हो क्या? उठो ना, कब से चीख रही हूँ, बड़े अब्बू आ गए हैं। वो जलकर और जोर से चिल्लाई थी। यार बहरा ही कर दोगी मुझे तुम। बिलाखिर वो चादर परे करके उठ बैठा था। बड़े अब्बू आ गए हैं, वो बोली थी। आना ही था उन्हें, कौन सी नई बात है फिर? वो कहकर मुस्कुराहट छुपा गया था। वो तुम्हें पूछ रहे हैं और तुम्हें सोने से ही फुर्सत नहीं है। वो उसे घूर कर जाने लगी थी, मगर उसने पुकार लिया था। समी यार बात तो सुनो। क्या है? वो रुक कर मुड़ी थी। अबू से मैं बात क्या करूंगा यार, मैंने तो कभी उनसे बात नहीं की जब से बाशऊर हुआ हूं। वो बोला था। फोन पर तो करते थे ना बात। वो बोली। वहां फासले हायल होते थे सुमन, और अब रूबरू मैं समझ नहीं पा रहा कि उनसे मेरा रवैया कैसा होना चाहिए। जैसा एक सादतमंद बेटे का रवैया होता है सजील, वो कहने लगी। और तुम पहली बार तो मिल नहीं रहे हो उनसे, पहले भी जब वो आए थे तो तुम मिलने जाते थे उनसे। वो मिलना कोई मिलना नहीं था समन, वो तवील सांस लेकर कहने लगा। बस सलाम ही करता था और वो इतनी बेदिली से जवाब देते थे कि फिर मैं उनसे कोई बात किए बगैर ही वापस आ जाता था। वो पहले की बात थी सिजील, अब तो सब बदल चुका है। उनका जैसा रवैया देखना तुम भी वैसे ही बन जाना। लेकिन अगर ऐसा ना हुआ तो फिर? अगर तलखियां पैदा हो गईं तो? सिजील तुम बाजी से मिले, बड़ी अम्मी से मिले, उस वक्त तलखियां पैदा हुई नहीं ना? हालांकि दोनों से सौतेला रिश्ता है तुम्हारा और बड़े अब्बू तो सगे बाप हैं तुम्हारे। फिर तुम ऐसा क्यों समझते हो कि तलखियां जन्म लेंगी? क्या तुम्हें कोई शिकवा है उनसे?
नहीं खैर, वो नफी में सर हिलाकर मुस्कुराया था। शिकवा तो मुझे कभी नहीं रहा उनसे। तुम सबकी मोहब्बतें ही इतनी मिली कि अबू की बेहिसी ने मुझे कभी हर्ट नहीं किया। खैर तुम चलो मैं आता हूँ। वो कहता हुआ बाथरूम की जानिब पलटा तो वो मुस्कुराती हुई चली गई और जब वो कमरे से निकलकर बैठक में आया तो देखा उसके अब्बू चचा के साथ ही बैठे बातों में मसरूफ थे। छोटे चचा और उनकी पूरी फैमिली मौजूद थी। अस्सलाम वालेकुम अबू जी, कैसे हैं आप? वो अपने साबका अंदाज में ही मुस्कुराता हुआ उनकी जानिब बढ़ा था और इस बार अब्बू हमेशा की तरह महज हूं कहकर सर हिलाने पर इक्तिफा नहीं कर सके, बल्कि उन्होंने बढ़कर उसे गले लगा लिया था। मोहब्बत से उसकी पेशानी चूमी थी। अबू जी, मैं आपसे ढेरों बातें करना चाहता हूँ, बशर्त ये कि आप अपने साबका रवैयों को याद न करें। मुझसे ये न कहें कि आपकी तमाम तर बेतवज्जही और बेहिसी के बावजूद मैंने आपकी गैर मौजूदगी में अपनी बहन का ख्याल रखा। वो धीरे धीरे कहता हुआ वो सारी बातें दोहरा गया था जो अब तक उससे फोन पे कहते रहे थे वो। सच पूछें तो मुझे अच्छा नहीं लगता जब आप ये सब कहते हैं। मुझे यूं महसूस होता है जैसे आप मुझे अपना बेटा समझते ही नहीं हैं। अगर समझते तो फिर इस तरह नहीं कहते। अबू जी, मैंने जो भी किया इसलिए किया कि आप ही का बेटा हूं और कब तक बेखबर रहता अपनी बहन से उसकी परेशानी से। ओके ओके बेटा, हम कुछ नहीं कहेंगे, बस अब खुश? अब्बू ने मुस्कुराते हुए उसके सर पर हाथ फेरा था। हाँ बेहद। वो मुस्कुराता हुआ उनके साथ ही बैठ गया था। बड़े अब्बू, आप क्या लेंगे, चाय या कॉफी या कोल्ड ड्रिंक? समाना आकर पूछने लगी थी। हम तो खाना खाएंगे बेटा, वो मुस्कुराए। वो तो खाएंगे ही बड़े अब्बू, मैं तो अभी इस वक्त की बात कर रही हूँ, चाय का वक्त है ये। तो बेटा हम भी चाय ही पिएंगे। वो बोले तो ठीक है वाले अंदाज में सर हिलाकर वो वापस चली गई। तब वो उससे पूछने लगे, और सुनाओ बेटा, क्या कर रहे हो आजकल? जॉब कर रहा हूँ अबू जी, तकरीबन ढाई साल से। रबी के साथ ही हो? जी हाँ। तो फिर सिर्फ उसकी शादी क्यों, तुम्हारी भी क्यों ना कर दें? जी बड़े अब्बू, इसे भी साथ ही निपटा दें बस, रबी फौरन बोला था। चुप्पे, वो उसे घूर कर अब्बू से कहने लगा, अब्बू जी फिलहाल मैं नहीं करना चाहता। लेकिन क्यों? मैं बताता हूँ बड़े अब्बू, रबी कहने लगा। यार तू चुप करना। वो मना ही करता रह गया, मगर रबी अनसुना किए कहता रहा, अब आप बताइए बड़े अब्बू, जरूरी है कि ये अपना मकान खरीदे ही खरीदे? बात के इख्तिताम पर वो पूछ रहा था, अब्बू जी ये मेरी ख्वाहिश है। अब्बू से पहले ही वो कहने लगा, मैं समन को सिर्फ वो ही देना चाहता हूँ जो मेरा हो, मेरी मेहनत की कमाई का हो। समन को? अब्बू ठिठके थे। जी अब्बू, वो मैं, वो लम्हा भर को झिझका, फिर कहने लगा, मैं शादी समन से ही करूंगा।
ओके बेटा, खुशी हुई हमें, अच्छी बच्ची है समन, अब्बू मुस्कुरा दिए। अब्बू सिर्फ पंद्रह दिनों की छुट्टी पर आए थे, खुसूसन फायजा की शादी के लिए। यूं अगले हफ्ते ही रबी और फायजा की शादी की तारीख तय कर दी गई थी और शादी से तीन दिन पहले सजील ने एक साथ कई पैकेट समाना को थमाए थे, ये कहते हुए कि समन ये तुम्हारे लिए, रबी की शादी की तकरीबात में पहनोगी तो मुझे खुशी होगी। वो बोला था और वो हर पैकेट खोलकर देखने लगी थी। पूरे पांच जोड़े थे और हर जोड़े के साथ मैचिंग ज्वेलरी और चप्पलें भी थीं। इतना सब सजील, एक जोड़ा ही काफी था, वो नजरें नीची किए कह रही थी। पसंद आए तुम्हें? वो मुस्कुरा कर पूछने लगा। हाँ, मगर क्या जरूरत थी सजील इतना सब लेने की? बस दिल चाहा तो ले लिया। तुम कहो पहनोगी ना ये सब? हम्म, वो असबात में सर हिलाकर मुस्कुराई थी। Thanks, वो मुस्कुराता हुआ चला गया था और फिर रबी की शादी की हर तकरीब में उसने सब उसी के लाए हुए कपड़े और जेवर इस्तेमाल किए थे, मगर उससे शर्माई शर्माई सी, कतराई कतराई सी रहती थी और वो उसके सारे रूप कैमरे में कैद करता चला गया था। और जब शादी के दूसरे दिन रबी और फायजा हनीमून के लिए गए तो अब्बू ने भी मस्कत जाने की तैयारी शुरू कर दी थी, मगर जाने से एक दिन पहले उन्होंने उसके हाथ पर चाबियों का छोटा सा गुच्छा रख दिया था। अब्बू जी ये क्या? वो हैरान हुआ था। एक छोटा सा मकान खरीदा है बेटा तुम्हारे लिए, ये उसी की चाबियां हैं, अब्बू कहने लगे। और कुछ तो कभी ना दिया बेटे हमने तुम्हें, प्लीज इनकार मत करना। नहीं अब्बू जी प्लीज, वो चाबियों समेत उनके हाथ थाम कर कहने लगा। मैंने कहा था आपसे कि मैं समन को वो ही दूंगा जो मेरा होगा, मेरी मेहनत का होगा। मैं ये नहीं लूंगा अब्बू जी, प्लीज आप ये फायजा को दे दें या फिर समीर को। मैं अनकरीब एक छोटा सा मकान खरीद रहा हूँ। तो बेटा मैं ये समझ लूं कि तुमने मुझे माफ नहीं किया? अबू जी प्लीज, वो कहने लगा, मुझे आपसे कभी कोई गिला शिकवा नहीं रहा है, मगर मैं ये नहीं ले सकता। प्लीज अबू जी समझे मुझे। ओके बेटा, जैसा तुम चाहो। उन्होंने तवील सांस लेकर चाबियां वापस ले ली थीं। खफा है अब्बू जी? वो पूछने लगा। नहीं बेटा, वो उसे खुद से लगाकर मुस्कुरा दिए। खुश हूं, फख्र महसूस हो रहा है मुझे तुम पर। पसंद आई तुम्हारी खुददारी भी, खुद एतमादी भी। Thanks अब्बू जी, वो धीरे से हंस दिया था। चची जान, मैं समी को ले जाऊं? काफी अरसे बाद वो उसे कहीं ले जाने की इजाजत मांग रहा था तो चची का चौंकना फितरी था। कहाँ बेटा? वो मुस्कुरा कर पूछने लगी। है कोई जगह? वो ज़ेरे लब मुस्कुराया था। वो ही तो पूछ रही हूँ कि कौन सी जगह?
चची जान समझा करे ना, मैं बताना नहीं चाहता फिलहाल। समन वापस आएगी तो उससे पूछ लेना आप। ठीक है भाई, ले जाओ, मगर जल्दी वापस आना। अम्मी ने इजाजत दे दी तो वो उसे देखने लगा जो पास ही बैठी थी। चलो उठो ना। वो बैठी ही रही तो वो बोला, और वो कुछ कहने के बजाय नफी में सर हिलाने लगी, मगर फायजा ने हाथ पकड़ के उसे उठा दिया, ये कहते हुए कि चलो जाओ, चेंज करो जल्दी से, मेरा भाई तुम्हें खा नहीं जाएगा। और खा गया तब? रबी शरारत से पूछने लगा, तब तुम मेरी बहन को खा जाना, हिसाब बराबर, समझे डफर? सिजील ने हंसते हुए उसके कंधे पर घूंसा चढ़ दिया, तेरी बहन मुझसे हजम नहीं होगी प्यारे। तो तेरी बहन कौन सा तड़ने वाला है जो मेरे हलक से उतर जाए? वो हंसता हुआ उठ गया था क्योंकि समाना चादर ओढ़े चली आई थी। जाओ ना चची जान, वो अम्मी से दोबारा पूछ रहा था और अम्मी ने असबात में सर हिला दिया। चलो, वो कहता हुआ आगे बढ़ा तो वो उसके पीछे चल दी। बैठो समन। बाहर गली में खड़ी बाइक स्टार्ट करके सजील ने उसे देखा तो वो चुपचाप पिछली सीट पर बैठ गई थी। पूछोगी नहीं कि किसकी बाइक है? वो बाइक आगे बढ़ाता हुआ पूछने लगा। नहीं। क्यों? मुझे पता है कि तुम्हारी ही है, वो मुस्कुराई थी। मैंने तो तुम्हें नहीं बताया, फिर कैसे जाना तुमने? वो भी मुस्कुराया था। मुझे पता है सिजील, तुम मुझे मांगे की खुशी कभी नहीं दे सकते, तुम मुझे वो ही दोगे जो तुम्हारा होगा। हाँ सच कहा तुमने सुमन। उसकी मुस्कुराहट गहरी हो गई। आज ही खरीदी है मैंने ये बाइक और शोरूम से लेकर सीधा घर ही आया था, मगर किसी को बताया नहीं क्योंकि मैं सबसे पहले तुम्हें बताना चाहता था। पता है क्यों? हाँ क्यों? तुम सब जानते हो सिजील, इसलिए सवाल मत करो। क्या जानता हूं मैं? वो शरीर हुआ। अब मैं तुम्हारी किसी बात का जवाब नहीं दूंगी, बस। उसने मुस्कुराहट छुपाकर उसके कंधे पर हाथ मारा था। यार एक तो तुम बड़ी कंजूस हो, ना खुद कुछ कहती हो ना मुझे कहने देती हो। वो बेसाख्तगी से हंसा था। मैंने तुम्हें रोका नहीं था कहने से, वो बोली थी और जवाबन उसने कुछ कहने के बजाय बाइक रोक दी तो उसने अतराफ में नजर डाली। एक दीदा से मकान के सामने बाइक खड़ी थी और वो कह रहा था, चलो यार उतरो भी, किसके घर लाए हो मुझे तुम? वो उतर कर पूछने लगी। साथ ही मकान के दरवाजे पर नजर डाली जो बाहर से मकफल था। ये तो बंद है सिजील, किसका घर है? वो मुड़कर पूछने लगी उससे जो बाइक एक किनारे खड़ी कर चुका था। ये हमारा घर है समन, वो मुस्कुराया था। हमारा? वो हैरान हुई। हाँ हमारा, उसने कहते हुए जेब से चाबी निकालकर उसकी हथेली पर रख दी।
तुम्हारे लिए समन, सिर्फ तुम्हारे लिए। उसकी हथेली बंद करते हुए वो जज्ब से बोला था। सजील ये बहुत कुछ कहने की चाह के बावजूद वो कुछ कह ना पाई। आंखों में खुशी से झिलमिलाते आंसू लिए उसे देखे गई। आओ, वो उसे थाम कर चंद सीढ़ियां तय कर गया था। खोलो समन, वो बोला तो वो लरसते हाथ से कुफल खोलने लगी, मगर खोल न सकी तो एकदम ही उसके बाजू से चेहरा टिकाकर शिद्दतों से रो दी। समन ये नहीं, इस तरह नहीं, पता है मुझे बहुत खुश हो तो यार हंसना चाहिए या रोना। उसने मुस्कुराकर बड़ी मोहब्बत से उसे समेटा था और दूसरे हाथ से कुफल खोल दिया था। पहला कदम रखो समन, वो कह रहा था। हम एक साथ रखेंगे सजील। वो सर उठाकर उसे देखती हुई भीगी आंखों समेत मुस्कुराई। हम्म, उसने असबात में सर हिलाते हुए उसके कदम के साथ ही अपना कदम घर में रखा था। फिर दरवाजे के दाएं तरफ वाली दीवार में नस्ब स्विच बोर्ड के मेन बटन दबाते हुए उसने सारी बत्तियां रोशन कर दी थीं और वो हैरत और खुशी का मिला जुला एहसास लिए सजे संवरे जगमगाते हुए कमरों को देखने लगी। कुल तीन कमरे थे, फर्नीचर से आरास्ता और एक किचन था, जरूरी लवाजमात से सजा हुआ। छोटा फ्रिज भी नजर आया था उसे और बेडरूम देखकर तो वो काफी हैरान हुई थी क्योंकि उसे काफी एहतमाम से आरास्ता किया गया था। इतना सब तुमने कर लिया सिजील और मुझे बताया तक नहीं। वो बहुत खुश थी। अब बता रहा हूं ना समन, तुम कहो पसंद आया तुम्हें? वो मुस्कुरा दिया। हाँ बहुत, बेहद। मैंने तो सोचा भी नहीं था सिजील कि तुम इतना खूबसूरत घर बनाओगे। मकान बनाया है सुमन, घर तो इसे तुम बनाओगी। हम्म, हम दोनों बनाएंगे यकीनन। वो हंस दिया। ऐसे ही सिजील सदा चाहोगे मुझे? बोलो ना। हाँ हाँ समन, बहुत, बेहद, बेहिसाब, खुद से ज्यादा, इतना कि तुम अंदाजा नहीं कर पाओगी। तुम ही कहती थी ना कि चाहत बेअंदाजा होनी चाहिए। उसके शानों पर हाथ रखे वो मोहब्बत से कह रहा था। मैंने तो तुमसे कभी नहीं कहा था सिजील। वो पलकें झुकाकर मुस्कुराई थी। मैंने भी तो नहीं कहा था समन, फिर भी मैं जान गई, महसूस कर गई। और उम्र भर महसूस करोगी समन, मैं शदीद एहसास दूंगा तुम्हें अपनी मोहब्बतों का। मैं भी दूंगी सिजील। लबों पे खूबसूरत मुस्कुराहट सजाए वो कह रही थी। अब चलें। उसके सर से सिर की चादर दुरुस्त करते हुए वो सरशारी से मुस्कुराया था, इस यकीन के साथ कि तुम मुझे दोबारा यहीं लाओगे। वो पूछने लगी। बेशक सुमी, तुम्हारे लिए ही तो बनाया है।
हम्म, हमारे लिए सिजील, हम दोनों के लिए, उसने तस्हीह की। किसी तीसरे की गुंजाइश नहीं निकलेगी? वो शोखी से पूछने लगा। कतई नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता, वो रवानी से कह गई। हाँ, मुझे चाहिए समन, तीसरा भी, चौथा भी, पांचवा भी और यू डफर सिजील, कितने बेशरम हो तुम। अब वो उसका इशारा समझी थी और उसके सीने पर मुक्के बरसाती चली गई थी, जबकि वो हंस हंस कर बेहाल था। बोलो ना, निकलेगी तीसरे की गुंजाइश या? वो हंसी रोक कर उसके हाथ थामता हुआ शरीर से लहजे में पूछ रहा था। वापस चलें अब? वो मुंह फेर कर मुस्कुराई थी। हम्म, पहले जवाब तो मेरी बात का। कौन सी बात? वो अनजान बन गई थी। ठीक है, इतरा लो, तीसरा चौथा तो हम आपसे ही लेंगे समन बीबी, और तुम्हें देना ही होगा, समझी तुम? वो बेतहाशा हंस रहा था। सिजील, शर्म नहीं आती तुम्हें? वो बेहद सटपटाई थी। काहे की शर्म यार, बिल्कुल जायज मुतालबा है, वो ढिटाई से बोला। तब तो मानना ही पड़ेगा, वो मुस्कुराकर कहती हुई वापसी के लिए पलट गई तो वो भी हंसता हुआ उसके संग चल दिया था, इस यकीन के साथ कि अब सदा यूं ही साथ चलना था। ये नॉवेल तो पहुंचा अपने इख्तिताम तक। अगर नॉवेल अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और शेयर जरूर करें और फीडबैक देना हरगिज़ ना भूलें। बहुत जल्द मिलते हैं किसी नए नॉवेल के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।